Hello everyone, स्वागत है आप सभी का हमारी C A final audit की फास्ट ट्रैक बैच में, जिसका नाम है AUDIT फास्टर। स्वागत करते हैं हमारे सारे लाइव बैच के स्टूडेंट्स का और Google Drive, pen drive, Android, iOS, जिस भी माध्यम से आप देख रहे हैं, आप सभी का बहुत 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 स्वागत in this journey of audit, जिसमें अब हम बनाएंगे AUDIT को सबसे स्कोरिंग। दोस्तों, C A final advanced auditing, assurance and professional ethics, आपका ग्रुप वन का पेपर थ्री, जिसके कारण ही ग्रुप वन में धक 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 बच्चों की होती है। एक लॉ था, वो तो इलेक्टिव में चले गया, एस एफ एम और एफ आर में तो आप स्कोर करोगे तो नैया हमारी पार AUDIT लगाएगा। नहीं नहीं, AUDIT तो हमारी नैया पार नहीं लगाने वाला है, सिर्फ वो हमें क्या करने वाला है, ऊंचाइयों तक पहुंचाने वाला है। ऐसी तैयारी हम करेंगे। तो आज हम बैच स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले एक बार सिलेबस देख लेते हैं, उसके बाद बैच की जानकारी, उसके बाद थोड़ी सी मेरी जानकारी, और इसी के साथ शुरुआत करते हुए दोस्तों हम CA FINAL AUDIT की। और जब भी हम AUDIT पढ़ते हैं तो एक चीज दिमाग में एकदम कबूल कर लेते हैं कि in God we believe, rest we audit. तो दोस्तों सबसे पहले शुरुआत करने के लिए मैं आपके सामने आपकी इस ब्रह्मास्त्र किताब को ओपन करता हूँ। <clears throat> बहुत बहुत स्वागत है हमारे लाइव के सभी स्टूडेंट्स का। अमृतसर, दिल्ली, इंदौर, अहमदाबाद, बेंगलुरु, ये कौन सी जगह है, ज्वार भाटा, बढ़िया, अशोकनगर, गुना, ओ हो हो, सतना, एम पी के लोग भरे हुए हैं, जयपुर जयपुर जयपुर, जोधपुर, क्या बात है। चलिए पाली से भी लोग हैं, राजस्थान भरा हुआ दिख रहा है यहाँ पर, बहुत बढ़िया। चलिए बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। क्षमा करें मैं सबके शहर नहीं ले पाया, बट अब आते हैं हम हमारी इस बैच के डिस्कशन पे। दोस्तों, when we are talking about this particular subject, now please understand the new course में सबसे ज़्यादा बदलाव इस सब्जेक्ट में, और इसे समझ लेना हमें बहुत इंपॉर्टेंट और ज़रूरी है, क्योंकि फास्ट ट्रैक बैच में आशा करता हूँ कि नॉर्मली वो स्टूडेंट्स लेंगे जिनकी एग्जाम से एक साल के अंदर अंदर होगी, मोस्टली छः से आठ महीने में। इस कारण से ये भी हो सकता है कि हो सकता है उन्होंने AUDIT प्रीवियस सिलेबस में पढ़ रखा हो, और अगर आपने ऐसा किया और आप फास्ट ट्रैक ले रहे हो तो I think this is one of the best decisions which you are taking with respect to your C A final group one studies, because believe me, what you have studied in the existing syllabus and the content which is given in the new syllabus is is vast difference is there. बहुत ज़्यादा चेंजेस हुए। ओके, <clears throat> Ranchi, Gwalior, Amritsar, बढ़िया। देखिए टोटल आपके सिलेबस में दोस्तों ये नाइनटीन चैप्टर्स हैं। आई सी ए आई के इंडेक्स से नहीं, अपन ब्रह्मास्त्र जो आपकी कॉन्सेप्ट बुक या थ्योरी बुक है जो स्टडी मटेरियल के आधार पे बनाई गई है, इस किताब के इंडेक्स से मैं आपको रेफर करके बता रहा हूँ। नाइनटीन चैप्टर्स में से आज जो हम शुरू करेंगे वो होगा चैप्टर नाइनटीन प्रोफेशनल एथिक्स।
आपका पेपर डिस्क्रिप्टिव पेपर है और ये जो मैं सब यहाँ पे लिखने वाला हूँ ये आपके लिए रेलेवेंट होने वाला है, इसलिए what I am going to do is I am going to copy this in the board notes. Board notes किसे कहते हैं? तो ये जिस किताब का, इनफैक्ट ये जो आपके सामने स्क्रीन दिख रही है, ये जो पेजेस आपको दिख रहे हैं, ये as it is Google Drive में आपको अपलोड करके हर स्टूडेंट को शेयर कर दिए जाते हैं। आप चाहें तो इनका प्रिंट निकाल सकते हो। ये जो क्लास में मैं स्क्रिबलिंग करता हूँ ये वो है, यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया, तो किताब में तो है ही है, प्लस मेरे नोटेशंस भी आपको मिल जाएंगे। Professional ethics liabilities of auditor नाम का ये चैप्टर जो आपने ओल्ड कोर्स में पढ़ा है बिल्कुल वैसा ही है, कोई बदलाव नहीं है, एक्सेप्ट कंपनी AUDIT के कुछ प्रोविजंस यहाँ पे एक क्लॉज में ऐड किए हैं। तो कंपनी AUDIT क्योंकि एक चैप्टर हुआ करता था दोस्तों जो बड़ा आसान और स्कोरिंग हुआ करता था, वो पूरा हट गया और उसमें अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर से रिलेटेड प्रोविजंस इस चैप्टर में ऐड कर दिए गए। डिस्क्रिप्टिव सेवेंटी मार्क्स का आएगा, एम सी क्यू थर्टी marks के होंगे। सेवेंटी मार्क के डिस्क्रिप्टिव में नॉर्मली पास पेपर पैटर्न के अनुसार अठासी टू नवासी मार्क्स का पेपर आता है, जिसमें ऑप्शनल क्वेश्चन एक चौदह मार्क का और एक इंटरनल चॉइस चार से पाँच मार्क की आती है। इस रीजन से out of descriptive seventy, realistically बोलूँ तो अठासी नवासी मार्क्स में से प्रोफेशनल एथिक्स का बारह टू चौदह मार्क्स का वेटेज होता है और ये बारह टू चौदह में से आप फुल हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हो। फास्ट ट्रैक बैच के स्टूडेंट्स के हिसाब से मैं कह रहा हूँ, पूरे मार्क्स लेके आ सकते हो। ये इतना स्कोरिंग है, इतना इंटरेस्टिंग है, इतना आसान है। इसके बाद सबसे ज़्यादा वेटेज अगर इंस्टीट्यूट ने किसी को दिया है तो एथिक्स से भी ज़्यादा इनफैक्ट अगर देखें तो स्टैंडर्ड्स को दिया है। इंस्टीट्यूट ने शुरू के ग्यारह चैप्टर अब पूरे स्टैंडर्ड बेस्ड कर दिए। मैंने ये नहीं बोला सिर्फ एसेज है इनमें, ये स्टैंडर्ड बेस्ड चैप्टर है ग्यारह, और इसीलिए आपकी ब्रह्मास्त्र को हमने दो वॉल्यूम में डिवाइड किया। जो वॉल्यूम वन अब मिलेगी आपको उसमें चैप्टर वन टू इलेवन होंगे स्ट्रेट, ये आपको पेज नंबर्स दिख रहे हैं, जिसमें सारे स्टैंडर्ड बेस्ड चैप्टर कवर्ड है। इंस्टीट्यूट ने चैप्टर के नाम दिए हैं जैसे क्वालिटी कंट्रोल, और इसके अंदर स्टैंडर्ड कवर किया है एस क्यू सी वन और एस ए दो सौ बीस। चैप्टर टू को नाम दिया है general auditing principles and auditors responsibility, जिसमें ऐसे कवर किए हैं two forty, fifty, sixty, ninety nine, four zero two briefly.
इस तरह से अगर आप देखेंगे तो चैप्टर वन टू सेवन जो हैं उनमें वो एसेस कवर किए गए हैं जो ओल्ड कोर्स में भी होते थे। एट चैप्टर में एट हंड्रेड सीरीज कवर की गई है, ये न्यू एडिशन है, ये ओल्ड कोर्स में नहीं होता था। और नाइन टेन इलेवन चैप्टर में आपकी two thousand to four thousand series के स्टैंडर्ड्स कवर किए गए हैं, जिनमें कुछ रिव्यू तो कुछ अदर प्रोसीजर्स और कुछ कुछ रिव्यू, कुछ non historical assurance financial data पे या नॉन फाइनेंशियल डेटा पे अश्योरेंस सर्विसेज यानी अदर अश्योरेंस, और कुछ specified audit non audit procedures related service जिसे कहते हैं उससे रिलेटेड स्टैंडर्ड है। Two thousand series review, three thousand other assurance, four thousand related service, ये नए आ गए। प्लस बहुत सारा कंपनी AUDIT इस पर्टिकुलर चैप्टर में ऐड कर दिया गया। सेक्शन एक सौ तैंतालीस कंपनीज एक्ट का जो ड्यूटीज ऑफ ऑडिटर के प्रोविजन है, पावर का सबसेक्शन वन नहीं, बाकी सब ड्यूटी एक सौ पैंतालीस और पूरी की पूरी कारो। तो जो लोग कहते हैं कि कंपनी AUDIT हट चुका है, वो ध्यान रखें कि वो एक लिमिट तक हटा है, पूरी तरह से नहीं हटा है, और वो चैप्टर सेवन में शामिल किया गया। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे पूछना चाहता हूं, हम शुरू के कुछ समय को पूरी तरह से हमारे सब्जेक्ट को ग्रिप पे लेने पे इन्वेस्ट करेंगे, तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, इंटर में भी आप लोगों ने पढ़ रखा है, फाइनल में अगर आप लोगों को पता हो तो इंस्टीट्यूट पहले एक अलग से किताब देता था ऑडिटिंग प्रोनाउंसमेंट्स की। मेरा आपसे सवाल यह है कि essays now are to be studied completely based on the bare text as it was required in old course, or you have to study essays only to the extent of content given in the I C A I new study material relating to essay based or standard based chapter. एक सवाल पूछा है, आप क्लिक कर सकते हैं ताकि आपको <clears throat> पोल में पार्टिसिपेट करने का मौका मिले। और इसके ऊपर मैं पूरे पाँच मिनट देना चाहूँगा। क्यों? क्योंकि ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है दोस्तों कि इससे आपकी अप्रोच सही और गलत डिसाइड हो जाएगी पूरी पढ़ने की, और ये डे वन पे आप सही कर लीजिए।
ओल्ड कोर्स में इंस्टीट्यूट AUDIT एंड प्रोनाउंसमेंट की एक किताब देता था और आपको कहता था कि भाई आपके एसेस के ऊपर बेस्ड हमारे पास अलग से कोई चैप्टर नहीं है। कुछ चैप्टर थे जैसे audit report, risk assessment, internal control, audit planning, strategy, programme. बाकी दूसरे एसेस का चैप्टर वन होता था जिसमें सारे एसेस के ओवरव्यू होते थे और बोलते थे कि भाई ये ओवरव्यू दिए हुए हैं तो अब आपको क्या करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ जो ओवरव्यू दिया है उतना नहीं पढ़ना है, आपको बेयर एसेस की टेक्स्ट के अनुसार जितना पूरा कंटेंट है वो पूरा कवर करना है। Old course. अब आ गया नया कोर्स। नए कोर्स में वो जो सिर्फ एक चैप्टर होता था ओवरव्यू का, उसकी जगह आपको मैंने अभी दिखाया वन टू इलेवन चैप्टर कर दिए, वन टू सेवन तो बोल ही सकते, एट टू इलेवन नए आए, जिसमें कुछ चैप्टर पहले भी थे रिस्क असेसमेंट, AUDIT प्लानिंग वाले, बाकी सब नए ऐड हो गए। और इन सब के अंदर एसे का कंटेंट। क्या ये hundred percent of the essay को कवर करता है? ऑब्वियसली नहीं। क्या इसमें एसे के सारे कंटेंट कवर्ड है? I will not say in all standards it is covered like. तो इंस्टीट्यूट से दोस्तों we personally discussed this and we have got an idea from the institute and institute is very clear कि final में standards आपके syllabus में पूरी तरह। तो हमने कहा भाई आपने तो कहा था कि इंटर बेस्ड जो स्टैंडर्ड है वो फाइनल के सिलेबस में नहीं है। इनफैक्ट आपने कहा था कि उसका स्टूडेंट को सिर्फ एक एप्लीकेशन बेस्ड स्टडी करना है। तो उन्होंने कहा ये बिल्कुल सही है कि जो इंटर कैटेगरी के स्टैंडर्ड्स थे, जो आपके यहाँ पे चैप्टर मोस्टली अगर आप देखेंगे तो फाइव और सिक्स में आपको दिखेंगे, इन स्टैंडर्ड्स पे हम एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन पूछेंगे, थ्योरेटिकल क्वेश्चन नहीं पूछेंगे। पर एक भी स्टैंडर्ड ऐसा नहीं है जो आपके सिलेबस में कवर्ड नहीं है, आपको सारे पढ़ने। तो इसका मतलब सर आईसीएआई का स्टडी मटेरियल ब्रह्मास्त्र नहीं है, उसके बाहर भी हमें पढ़ना पड़ेगा। तो थैंकफुली स्टडी मटेरियल इतना अच्छा बनाया है दोस्तों इस बार कि मेजॉरिटी स्टैंडर्ड का सफिशिएंट कंटेंट जो नॉर्मली पास्ट में पूछा जाता है वो कवर्ड है। पर फिर भी कुछ स्टैंडर्ड्स है जहां पर कमियां हैं, जहां पे कवरेज कम है। कैसे पता आपको सर कम है? क्योंकि उन क्वेश्चंस या उन मुद्दों के ऊपर पहले एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और वो आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में है ही नहीं। जैसे स्टैंडर्ड ऑन क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर कुछ ऐसे मैटर्स हैं जिस पे सवाल पूछे जा चुके हैं पर वो आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में जो ओल्ड कोर्स में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं एस क्यू सी वन के ऊपर बेस्ड, वो स्टडी मटेरियल में उसका कंटेंट ही नहीं है। हो सकता है एग्जामिनर वही क्वेश्चन रिपीट पूछ ले, तो आप कुछ नहीं कह पाओगे। अरे आपकी कॉपी में मार्क्स आपको सही नहीं मिलते तो आप कुछ नहीं कह पाते, अपन कुछ नहीं कह पाते, बात करते रह जाते, फिर बोलते चलो यार तैयारी करो, कौन समय खराब करेगा, तो अपने को भिड़ना नहीं है। तो सर ये तो आपने कंफ्यूज कर दिया, अब हम क्या करें, आईसीएआई का स्टडी मटेरियल पढ़ें या पूरी कवरेज करें? और मई ट्वेंटी फोर में तो सर स्टडी मटेरियल से बाहर नहीं आना चाहिए। देखो दोस्तों, जब जब नया कोर्स आया इसमें और उसमें बहुत फर्क है। इसमें मेजर चेंजेस इंस्टीट्यूट ने नहीं किए हैं, कुछ ही सब्जेक्ट्स में हुए। तो ये सोचना कि बहुत ही लड्डू पेपर आएगा न्यू कोर्स में, ऐसा नहीं है, because majority subjects nothing much has changed. आना चाहिए वो अलग बात है। खैर, तो हमने क्या सोल्यूशन निकाला इसका? बहुत सिंपल सॉल्यूशन है, बहुत सिंपल, पर ये सॉल्यूशन निकलने के बाद सिंपल लगा। What we have done is, हमने अपनी पूरी किताब, जो आपकी किताब है दोस्तों, वो हंड्रेड परसेंट आईसीएआई के स्टडी मटेरियल के ऊपर बेस्ड है। और जहाँ भी थोड़ी बहुत जगह ऐसा फील हुआ कि कुछ चीज़ें ऐसी है जिस पे पास्ट में क्वेश्चंस पूछे गए हैं या इम्पॉर्टेंट है बट आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में कवर्ड नहीं है, उन सारी चीज़ों को आपकी किताब में ऐसे रेड ब्रैकेट के साथ ऐड करके दे दिया गया, which indicates content of S A which are relevant but not included in I C A I study material. This solves the problem of all the students. जिनको पूरी कवरेज करनी है वो इसे कवर कर सकते हैं, जिन्हें पूरी कवरेज नहीं बस आईसीएआई मटेरियल कवरेज करनी है वो सिर्फ रेड ब्रैकेट वाली चीज़ें छोड़ दीजिए। बिलीव मी, पूरी किताब में मुश्किल से दस परसेंट दस परसेंट पेजेस में आपको रेड ब्रैकेट दिखेगा, मुश्किल से बस। पर इससे एक तसल्ली हो जाएगी कि अपनी कवरेज पूरी हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। पहला। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज समझ लो स्टैंडर्ड्स के बारे में। इंस्टीट्यूट ने कुछ स्टैंडर्ड्स कहीं पर भी कवर नहीं किया, जैसे कि S A two hundred overall objectives of independent auditor and conduct of audit as per S S, two one zero agreeing to the terms of engagement, documentation, materiality और misstatement in audit of financial statement. हालांकि इनमें से कुछ के रिलेटेड एमसीक्यूज हैं, तो क्योंकि ये ज़्यादा बड़े स्टैंडर्ड है नहीं, पांच ही हैं, इसलिए इन पांच स्टैंडर्ड्स को अलग से कवर कर दिया चैप्टर फाइव में आपकी ब्रह्मास्त्र में, और कैसे, चार्ट्स के माध्यम से, ताकि अपन क्विक और सिलेक्टिव स्टडी इसकी कर पाए। ये एक डिटेल्ड एनालिसिस है जिसको अगर आप खुद बैठ के AUDIT करने जाओगे तो आपको हो सकता है चार से आठ घंटे लग जाए, करने की जरूरत नहीं है। जब करने के बाद आप कंक्लूड करोगे हाँ इस चैप्टर में ये वाला स्टैंडर्ड है और ये टोटल स्टैंडर्ड मिसिंग है, आप इसी निष्कर्ष पे निकलोगे। ये पर्टिकुलर निष्कर्ष है we have got the best of both the worlds. A, we will be focusing on all the institute content, plus B, दस परसेंट पेजेस में हो सकता है हमारा कुछ कंटेंट नया हो जिसको हम कवर करेंगे रिवीजन के दौरान। आपके पास चॉइस है कितना करना है नहीं करना, मैं मार्क भी कर दूंगा क्या रेलिवेंट है। सी, ये कुछ पांच स्टैंडर्ड्स ऐसे हैं जो आईसीएआई के मटेरियल में कहीं भी कवर्ड नहीं है, पर फिर भी हम चार्ट से इसको फटाफट कवर कर देंगे। ये सबसे पहली बात हो गई दोस्तों। आपके पूरे सिलेबस में पहला अपन ने कंटेंट क्या डिस्कस किया, प्रोफेशनल एथिक्स। सेकंड अपन किसके ऊपर आ गए, स्टैंडर्ड बेस्ड चैप्टर के ऊपर। स्टैंडर्ड बेस के बाद सेवेंथ में कंपनी AUDIT है। एट्थ से लेके इलेवेंथ तक के सारे नए स्टैंडर्ड्स हैं जो आपको जितना यहाँ दिया है उतना ही कवर करना है। And this is also what we have discuss कि इसमें limited I C A I material content coverage is sufficient. मैं सब नोट करा दूंगा अभी आपको। अब अपने बचते हैं कौन से, चैप्टर ट्वेल्व टू एटीन।
Chapter number twelve is a new chapter. पहले होता था ऑडिटिंग अंडर ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट, उसके और इसके अंतर्गत आपको हार्डली कोई सिमिलैरिटी मिलेगी, इतना ज़्यादा फर्क है इन दोनों चैप्टर। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन था इसके ऊपर डिस्क्रिप्टिव में आना है, पहले भी आता था, रेयर अटेम्प्ट्स में दो आ जाता, रेयर अटेम्प्ट में नहीं भी आता था, पर एवरेज एक क्वेश्चन पांच मार्क तय, कई बार कंपलसरी में भी आया, इंपॉर्टेंट कहेंगे। लेंदी चैप्टर है, बहुत ही क्रिस्प नोट्स बना के आपको पूरे स्टडी मटेरियल को इस तरह से कवर किया है कि आप पढ़ भी पाओगे, समझ भी पाओगे और रिवाइज करके याद भी एग्जाम से पहले रख पाओगे। Group audit is audit of consolidated financial statement, ये ओल्ड सिलेबस में भी था और ये मोर और लेस वैसा ही chapter. Audit of banks is more or less similar to the old syllabus. N B F C में मेजर चेंजेस हुए हैं, मेजर। और दोस्तों ऐसा है कि भले ही चेंजेस थर्टी परसेंट है, पर वो थर्टी परसेंट का वेटेज नॉर्मल क्वेश्चंस या नॉर्मल टॉपिक से दो गुना होगा, तो आप समझ सकते हो weighted average importance of the changes are much. तो एन बी एफ सी पूरी तरह से चेंज हुआ है। P S U is once again similar, hardly there are much changes here. Internal audit, management audit और ऑपरेशनल AUDIT होता था, इसमें I will say it is similar but not exactly the same, कुछ चीज़ें इसमें ऐड लेस की है, बाकी वो thankfully management operational audit topic हट गए। Due diligence investigation, forensic accounting में ये दोनों टॉपिक सिमिलर हैं, लेकिन फॉरेंसिक के अंदर किसी प्रकार के कुछ एडिशंस किए गए और ये वाला टॉपिक पूरी तरह से नया है। Professional ethics and liabilities of auditor में कंपनी AUDIT के अलावा सिमिलर। तो ऑल इन ऑल अगर आप देखोगे तो ओल्ड और न्यू में क्या सिमिलैरिटी है, क्या डिफरेंस है, तो आप ये कह सकते हो दोस्तों इसकी समराइजेशन। चलो आओ अपन नए सिलेबस का ओल्ड सिलेबस के साथ कंपैरिजन करके एक AUDIT कर डालते। और इससे पहले आप देख सकते हो दोस्तों जनता की पोल कैसी रही। पोल से आपको साफ साफ समझ में आ रहा है कि कितना बड़ा कंफ्यूजन है स्टैंडर्ड्स के ऊपर, इक्वली डिवाइडेड पॉपुलेशन है हमारी। और इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, should we study from the bare text? तो ऑब्वियस सी बात है बेयर टेक्स्ट से पढ़ने की ज़रूरत कभी भी नहीं है, ना ओल्ड में थी ना न्यू में, क्योंकि आप उतना रिटेन नहीं कर पाओगे। बट येस, आपका सिलेबस कॉम्प्रिहेंसिव था, बहुत सारी चीज़ें कवर्ड थी, अपन उतनी पूरी कवरेज यहाँ पे रखेंगे, बट फोकस अपना आ जाएगा स्टैंडर्ड स्टडी मटेरियल के कंटेंट के, और पता है एक्स्ट्रा का का कितना कितना पढ़ रहे हैं, पर छूटे का कुछ भी नहीं, कवर हम पूरा करेंगे। Weightage of time allocated importance के हिसाब से चेंज होगा फास्ट ट्रैक बैच में obviously, but coverage will be full. तो अपन एक सिलेबस का एनालिसिस कर लेते हैं। चैप्टर वन टू सेवन आपके एसे बेस्ड चैप्टर हैं, जो कि अप्रोच चेंज हो गई है, कंटेंट सिमिलर है। सेवन में कंपनी AUDIT का सर्टन पोर्शन आ गया है, बहुत सारा डिलीट हो गया है। कारो पूरी की पूरी है, रिपोर्ट सर्टिफिकेट पहले भी होते थे, अभी भी है। अगेन अप्रोच चेंज हो गई है, मोर और लेस कंटेंट सिमिलर है। ये सब नए स्टैंडर्ड्स आ गए हैं आपके। ट्वेल्व और एटीन नए चैप्टर आ गए। थर्टीन से सेवनटीन और nineteen more or less same similar है। एथिक्स में कंपनी ऑडिटर ऐड किया गया है। इनमें मोर और लेस आपके वही टॉपिक्स हैं जो पहले हुआ करते थे, पर अंदर कहीं कहीं थोड़े बहुत चेंजेस हैं और चेंजेस ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो मैंने ये कहा कि एम सी क्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस एम सी क्यू में किसका होता है? हिस्टोरिकली देखा गया है कंपनी AUDIT और जितने भी आपके ये स्पेसिफिक एंटिटीज के AUDIT होते हैं, डिजिटल एनवायरनमेंट में कैसे AUDIT करोगे, बैंक का कैसे, एन बी एफ सी का कैसे, ये हमेशा ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो लॉ बेस्ड, प्रोविजन बेस्ड जितने भी चैप्टर है, जैसे कंपनी AUDIT हो गया, प्लस जो इंडिविजुअल चैप्टर्स है, ये एम सी क्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। वहीं पर एथिक्स के ऊपर हिस्टोरिकली बहुत कम एम सी क्यूज पूछे जाते हैं, स्टैंडर्ड एवरेज इंपॉर्टेंस वाले हैं, बहुत ज़्यादा एज सच आप देखोगे तो नहीं मिले। हालांकि इंस्टीट्यूट ने इंटीग्रेटेड केस स्टडी स्टैंडर्ड्स पे काफ़ी अच्छी इंक्लूड करी है, मैं उस बारे में बात करूंगा अभी, तो पता नहीं अब एक आध दो अटेम्प्ट के बाद समझ में आएगा, बट ये पास्ट एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। डिस्क्रिप्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस कर रहा था। कंपलसरी क्वेश्चन जो आता है आपका वो एसेज से आता है, तो सबसे इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकली एसेज रहे हैं कंपलसरी क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से, कंटेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके अलावा जो आपके नए स्टैंडर्ड है, मुझे लगता है उनका वेटेज टू स्टार कोई बहुत ज़्यादा पहले होते थे दो हज़ार सत्रह से पहले। I been teaching since two thousand six, तब हम पढ़ाते थे नए वाले स्टैंडर्ड। दो हज़ार सत्रह से ये स्टैंडर्ड हटाए गए, अब वापस से इसको इंक्लूड कर दिया गया। ये क्योंकि नए चैप्टर आए तो मैं इन्हें तीन स्टार इंपॉर्टेंस दूंगा। This will also be two to three star depending on individual chapters, and ethics definitely is a three star. इसमें अपने को इंडिविजुअली पिक करना पड़ेगा, जैसे सी एफ एस का वन स्टार होगा, bank audit two star, N B F C में अमेंडमेंट है तो three star, P S U is one star, internal audit is like one star, investigation is two star, forensic में नए एडिशन है तो तीन स्टार। कंपनी AUDIT का पोर्शन रिलेटिवली अब पिछले से कम है तो मैं सी एफ एस को दो दे देता हूँ। इस तरह से ये मेरा एक्सपेक्टेशन है, ये इनका वेटेज होना। <clears throat> हमारी फास्ट ट्रैक बैच में अप्रोच क्या रहेगी? अपन सबसे पहले दोस्तों शुरू करेंगे एथिक्स से, फिर एथिक्स कवर करके हम क्या करेंगे, हम <clears throat> ये जो आपके चैप्टर थर्टीन टू सेवनटीन है ना, ये कवर कर लेंगे।
यानी इफेक्टिवली आप देखो अपन क्या करने वाले हैं, थर्टीन टू सेवनटीन और नाइनटीन ये वाले कवर हो जाएंगे, ताकि अपने सारे इंडिविजुअल चैप्टर्स कवर हो जाएंगे जो एक तरह से देखा जाए तो M C Q point of view से बड़े क्रिटिकल है, इंपॉर्टेंट है, और डिस्क्रिप्टिव में भी वेटेज ठीक ठाक है। फिर अपन एस एस पे चले जाएंगे, एस एस करते जाएंगे, बीच में अपना चैप्टर सेवन आएगा तो कंपनी AUDIT पे शिफ्ट हो जाएंगे, वो पूरे कर लेंगे, बचे हुए स्टैंडर्ड्स एंड डिजिटल। तो ये हमारा मोरलेस क्लास पे सीक्वेंस रहेगा। पढ़ने का तरीका बहुत ही सिंपल है, आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ किताब खोल के रखना है और किताब से आपको रिव्यू, मतलब इसका ये है कि आपको सिर्फ किताब में मार्किंग करते जाना है, अलग से नोट्स वोट्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। थोड़ी बहुत स्क्रिबलिंग के लिए आपको कॉपी लगेगी, कई क्वेश्चन आंसर्स हम क्लास में डिस्कस करेंगे, राइटिंग कैसे करना है, या ऐसी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा, आपको लिखने की इच्छा है तो आप ले लेना, अदरवाइज जो भी मैं लिखता हूँ वो सब आपको बोर्ड नोट्स पी डी एफ में मिल जाएंगे, आप उसे डाउनलोड करके प्रिंट निकाल सकते हो। तो फास्ट ट्रैक बैच में लिखने की कोई ज़रूरत नहीं। तो अब मैं आपको बैच के फटाफट फीचर्स बता देता हूँ। इसमें किसी को कोई डाउट है, अच्छे से सिलेबस समझ में आ गया एक बार आपको तो बता दीजिए, तो फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। चलिए <clears throat> मेरे बारे में दो हज़ार तीन में मैंने सी ए कंप्लीट किया। नाइनटीन नाइंटी नाइन में बारहवीं में ऑल इंडिया मेरिट प्राप्त होने के कारण घर वालों को लगा सी ए कर लेगा, अपने को भी लगा कर लेंगे, और कुछ था भी नहीं ज़्यादा पढ़ लिए, कॉमर्स विद मैथ्स था अपना। फर्स्ट अटेम्प्ट में सी ए सब कुछ क्लियर हुआ, फाइनल में all India forty six rank लगी, I T C company में जॉब लगी, sorry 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 Gold Flake cigarette वाले नहीं आप लोग तो क्लासमेट नोटबुक वाले। तो I T C जो आपके अलग अलग तरह के प्रोडक्ट्स आते हैं, जिसके गोल्ड फ्लेक, विल्स और क्लासमेट, आशीर्वाद, सनफीस्ट, फियामा, डी विल्स और क्या क्या। तीन साल मैंने वहाँ इंटरनल AUDIT में कॉर्पोरेट अकाउंट्स डिवीजन में काम किया। खूब सारा AUDIT जो मैंने रियल लाइफ का सीखा है, काफ़ी कुछ I T C की उसमें then है। उसके बाद लगा लाइफ में कुछ चैरिटेबल करना चाहिए। two thousand six we started FAST, first attempt success tutorial. First attempt success tutorial acronym FAST इस उद्देश्य से शुरू की गई कि सबके अटेम्प्ट हमारे पास आने के बाद फर्स्ट अटेम्प्ट में बच्चा क्लियर कर सके। एनीवेज, कोशिश ये थी कि हर किसी का परफॉर्मेंस पहले से बेहतर किया जा सके, और क्या ऐसा हुआ तो हमारी उपलब्धियां बेसिकली आप लोगों की उपलब्धियां हैं। I have taught institute के अभी तक तीन अलग अलग तरह के कोर्सेज, जिनमें पहले मैंने बताया आपको eight hundred to four thousand series भी हुआ करती थी। मैंने टू थाउजेंड सिक्स से लेके देख सकते हैं almost seventeen years of experience, यानी समवेयर अराउंड पैंतीस ऑड अटेम्प्ट्स इंस्टीट्यूट के पेपर्स देखे। पिछले पाँच दस साल से आप देखेंगे तो यूट्यूब पे जिस दिन एग्जाम का पेपर होता है उसी दिन मैं उसका रिव्यू भी शेयर करता हूँ, विद जस्ट सिंपल इंक्लिनेशन की कुछ स्टूडेंट्स आते हैं रिव्यू देखना, प्लस एक पेपर का अपडेशन सभी स्टूडेंट को मिलता है। और मैं कहता हूँ हमेशा जिनके एग्जाम्स अभी नहीं थे वो लोग डेफिनेटली रिव्यू को देखें ताकि आपको ओरिएंटेशन आपके एग्जाम्स के लिए मिले।
हमारी उपलब्धियां स्टूडेंट्स की उपलब्धियां हैं। All India rank one two three C A final के स्टूडेंट्स प्राप्त कर चुके हैं। AUDIT में बेस्ट पेपर अवार्ड प्राप्त कर चुके हैं। अभी तक दो स्टूडेंट्स को बेस्ट पेपर अवार्ड मिले हैं, मोहित अग्रवाल और पलक अग्रवाल। तो यहाँ पे भी अगर कोई अग्रवाल है तो आपके चांसेस बड़े प्रबल हैं, और नहीं है तो आपके प्रबल चांसेस है कि आप इस रिकॉर्ड को तोड़ेंगे। एक बार ऑल इंडिया हाईएस्ट आए थे AUDIT पे पचासी मार्क्स, और एक बार ऑल इंडिया हाईएस्ट आए थे AUDIT में सेवेंटी मार्क्स। सत्तर मार्क में ऑल इंडिया हाईएस्ट, सर झूठ बोल रहे हो, उसे इंस्टीट्यूट की तरफ से पेपर मिला था, बारह हजार रुपये मात्र की scholarship milli with certificate of best paper award, seventy marks पे। पलक अग्रवाल ई वाई में काम करती है, अभी टैक्स डिपार्टमेंट में है, कोई आपकी जान पहचान हो तो पता कर लेना। इसका मतलब क्या है दोस्तों, AUDIT एक ऐसा पेपर है जिसकी marking attempt to attempt vary करती है। पिछले अटेम्प्ट में नौ मार्क की ग्रेस दी गई, नौ मार्क की grace. Are you joking? No, I am not. Ask your ask your colleagues जिन्होंने पेपर्स मंगाए वो बताएंगे। और कुछ ऐसे भी अटेम्प्ट होते हैं जहाँ जीरो मार्क की ग्रेस होती है। डेफिनेटली ग्रेस देने का कारण इंस्टीट्यूट ने कहीं पेपर में गलती करी होगी, कुछ होगा इस कारण से दी होगी, वो कोई मुफ्त के नहीं बांटते होंगे। कई बार मॉडरेशन भी होता है, रिजल्ट बहुत कम होता है तो बढ़ाने के लिए, फर्स्ट ग्रुप का रिजल्ट बहुत खराब आया था तो हो सकता है बढ़ाने के लिए दी हो। पर हम तैयारी उस केस की कर रहे हैं जहाँ पे जीरो मार्क्स की ग्रेस है, हमें खैरात के मार्क्स नहीं, हाँ वो गलती करे उसके लिए मार्क्स दो, बात अलग। इसलिए AUDIT में ये कहना कि सिक्सटी प्लस तो मैं स्कोर करके ही रख दूंगा, ये आपके हाथ में नहीं है, मेरे हाथ में नहीं है, ये इंस्टीट्यूट के हाथ में है और हमारे हाथ में, किसी एक के हाथ में। हम हमारा बेस्ट देंगे, कोशिश ज़रूर करेंगे दोस्तों कि अगर एक भी बच्चा सिक्सटी प्लस लेके आ रहा है तो मैं भी टारगेट करूँ। थैंकफुली इंस्टीट्यूट ने थोड़ा सा सफाई करी है मटेरियल में, कंटेंट में, तो सिलेबस थोड़ा स्क्वीज हुआ है, बहुत ज़्यादा नहीं। ऐसे आप देखोगे तो number of pages overall module में आप देखोगे तो कम हुए हैं, पर अगर आप जिन चीज़ों को उन्होंने यहाँ पर सिलेक्टिवली कवर किया है, कम्प्लीटली कवर नहीं किया, अगर मैं उसे जोड़ दूँ तो इफेक्टिवली बढ़ जाते। बट कोई मेजर एज सच ऐसा नहीं है कि सिलेबस एकदम सेवेंटी परसेंट हो गया यानी तीस परसेंट कट कर दिया गया या बढ़ा दिया गया, एक सौ पच्चीस तीस परसेंट कर दिया है। It is you can say जैसा पहले था उसका eighty to ninety percent easily अभी भी सिलेबस है, पर हाँ दस पंद्रह परसेंट कम हुआ है overall in terms of number of topics and everything. दोस्तों आपने सब्जेक्ट समझ लिया, मुझे समझ लिया, तो अब आते हैं अपन किसके ऊपर पढ़ना क्या है। एक छोटा सा रजिस्टर बनाना, शुरू के पांच पन्ने छोड़ देना, पांच पन्नों में इंडेक्स रखना, लेक्चर वन में क्या क्या टॉपिक्स पढ़े थे, और जितनी आप उसमें जर्नलिंग करना चाहो, डिटेलिंग करना चाहो कर लो। बाद में आपको बैकअप देखने के लाइव स्टूडेंट्स के लिए या रिकॉर्डेड वालों को भी कभी एग्जैक्टली आइडेंटिफाई करना है तो पता पड़ जाएगा। मैं भी इंडेक्स देता हूँ पर आप डिटेल बना सकते हो। मेरा इंडेक्स जो रहेगा वो थोड़ा सा डिटेल नहीं रहेगा, आउटलाइन बेस्ड रहेगा। कॉपी में ज़्यादा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। डेली बेसिस पे आपको तीस मिनट यानी दो घंटे के लेक्चर होंगे हमारे, two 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 hours के। आपको थर्टी मिनट्स रिविजन के लिए अलॉट करने हैं डेली बेसिस पे, plus thirty minutes question answer solve करने।
इसके अलावा आपको टोटल सेवेंटी फाइव आवर्स यानी दो घंटे के हमारे आप यूँ समझ लीजिए thirty seven thirty eight lectures होंगे, यानी कि पांच टेस्ट होंगे। इसका मतलब हर सात लेक्चर के बाद आपका एक टेस्ट होगा। रफली हम इन पांच टेस्ट में क्या करेंगे, आपसे पांच टुकड़ों में पूरे AUDIT को कवर कर देंगे और फिर एक छठा टेस्ट होगा जिसमें पूरे AUDIT के सिलेबस को कवर किया जाएगा। फास्टर बैच के स्टूडेंट्स, क्योंकि आपकी एग्जाम सामने है इसलिए आपके मंसूबे थोड़े ज़्यादा मजबूत होंगे रेगुलर वाले स्टूडेंट से। इस कारण से आपसे उम्मीद है कि आप डेली तीस मिनट रिवीजन, तीस मिनट क्वेश्चन आंसर और हर हफ्ते जो टेस्ट होंगे उन टेस्ट को देंगे, आपको बाकायदा फीडबैक भी मिलेगा चेक होके कॉपी। जी डी वाले स्टूडेंट्स भी साथ साथ में अगर क्लास देख रहे हैं और टेस्ट देना चाहें तो दे दीजिए, आपको भी ये सुविधा दी जाएगी और आपको तीन दिन का ग्रेस पीरियड भी देंगे। जिस दिन लाइव के टेस्ट होंगे आप तीन दिन आगे पीछे भी दे सकते हो, पीछे ही दे पाओगे। कहने का मतलब यह है कि जिसने इतना कर दिया दोस्तों, आपकी AUDIT की परेशानी खत्म। मैं ये तो नहीं बोल रहा कि आपको AUDIT पूरा ऑन टिप्स कंठस्थ हो जाएगा, पर मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि आप AUDIT में इतने कॉन्फिडेंट होगे कि आपके पास एग्जैक्ट स्ट्रैटेजी होगी कि मेरा पूरा AUDIT कवर हो गया है, मुझे जैसा आखिरी क्लास में सर ने बताया बस मुझे वैसे रिवाइज करना है और मैं सीधे एग्जाम में फोड़ के आऊँ। ये फैक्ट है। पर उसके लिए आपको ये समय अभी देना पड़ेगा। इस सब्जेक्ट की दोस्तों एक डिमांड है, तीन सौ घंटे की डिमांड है लेक्चर्स के अलावा। अगर आपने क्लास के साथ साथ में एक सौ पचास आवर्स इस सब्जेक्ट को दे दिया तो आपको बाद में एक सौ पचास आवर्स ही देना पड़ेंगे आपके सारे रिविजन्स मिला के। पर अगर आपने क्लास के साथ साथ सेल्फ स्टडी में इस पे समय कम दिया तो बाद में आपके आवर्स बढ़ेंगे, आपको बाद में आवर्स उतने मिलेंगे नहीं देने के लिए, तो फिर आप सिलेक्टिव अप्रोच पे जाओगे, फिर आप ढूंढोगे ये छोड़ दूँ वो कर लूँ, याद नहीं होता। ऐसी बातें जो आमतौर पे जनता करती है आप वो सुनोगे और आप भी मान लोगे ऐसा ही होता है, क्योंकि जो समय से पढ़ाई कर रहा है वो ये बातें नहीं कर रहा है, उसकी बातें कोई सुन नहीं रहा है, इसलिए आपके मन में वो चीज़ नहीं आ रही है और ना ही आप ये सुनना चाहते हो कि भैया मैंने तो सिस्टमेटिकली बताया, मेरी तो तैयार है AUDIT. आप बोलते हो हटाओ ये हमारे वाला है ही नहीं, हमें इसकी बात ही नहीं सुनना, हमें तो उसकी बात सुनना है जो परेशान है। क्यों? क्योंकि हमें भी वैसी फीलिंग आ रही है। तो दोनों गड्ढे में तो क्या बात है, विपरीत परिस्थितियां भी कट जाती है अगर साथ हो तो। बस हमें साथ ही चाहिए और विपरीत परिस्थितियां तो हम हमारे लिए बना रहे हैं, ऐसा नहीं करेंगे। क्वेश्चन आंसर्स डेली करने हैं आपको, मैं बताऊंगा कौन से, और डेली रिवीजन करना है, बस इससे ज़्यादा समय नहीं देना है आपको, सिर्फ टेस्ट पे आपको एक्स्ट्रा टाइम देना है, that's it. पिछहत्तर घंटे में पूरा कोर्स कवर कर लेंगे दोस्तों अपन। किताब में आपको सिंपल एक ब्रह्मास्त्र मिलेगी दो पार्ट्स में, ताकि आप ले लेके पढ़ो तो आपको हल्की किताब रहे। You will get one Brahmastra. Second, आपको क्वेश्चन बैंक मिलेगी जो सिंगल बुक है जिसमें पूरा क्वेश्चन बैंक कवर्ड है, डिस्क्रिप्टिव, और एक किताब है जिसमें पूरे एम सी क्यूज कवर्ड है। यानी अगर आप ऐसे देखोगे तो आपको हो सकता है टोटल चार वॉल्यूम्स में चीजें दिखें। क्वेश्चन बैंक एक वॉल्यूम में, एम सी क्यू बुक एक वॉल्यूम में, एक्सक्यूज मी, क्वेश्चन बैंक एक वॉल्यूम में, एम सी क्यू बुक एक वॉल्यूम में और ब्रह्मास्त्र दो वॉल्यूम। इसमें आपका पूरा कंटेंट आ गया। ड्रोन चार्ट्स अंडर प्रिपरेशन है, जब होंगे तब की बात करें।
पढ़ाई हमारी पूरी इससे होगी, यूट्यूब पर रिवीजन भी आपको ब्रह्मास्त्र से मिलेंगे। टेस्ट मैंने बता दिया, लाइव को हंड्रेड परसेंट बैकअप मिलता है। डाउट्स आप यहाँ पर ईमेल करके पूछ सकते हो, फास्ट के ऐप पे पूछ सकते हो। ये सबसे सही तरीका है। एग्जाम से पहले हम Telegram पे भी ओपन कर देते हैं। अमेंडमेंट्स आपको जब जब जैसे जैसे होंगे वैसे वैसे मिलते जाएंगे। रूल सिंपल सा है, स्टैंडर्ड एंड ये सब चेंज होते हैं तो एक साल बाद एप्लीकेबल होते हैं, बाकी सारे नोटिफिकेशन बेस्ड अमेंडमेंट छः महीने बाद। इसका मतलब आप यूँ समझ लीजिए कि मई एग्जाम है तो इकतीस अक्टूबर तक के और नवंबर है तो तीस अप्रैल, बताइए आप आपको कैसे मिलेंगे यूट्यूब या फास्ट ऐप पे। आपको अमेंडमेंट्स और इन सब की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। रिविजन सब मिलेगा आपको यूट्यूब पे या फास्ट ऐप पे। पावर बैचेस बेसिकली क्या होता है, it is complete revision of the whole course, जिसका एक्सेस स्टूडेंट्स को एग्जाम से पहले दिया जाता है। क्वेश्चन बैंक में एक बहुत ही अच्छी चीज़ है दोस्तों जो फास्ट ट्रैक के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है, that is audio pods. ये क्या है मैं बताता हूँ आपको। Let me show you the question bank. You get one of the best question banks available in the market, and why do I say so? It is in fact uh, so. The reason is all nineteen chapters covered. This is one of the most thoroughly researched and uh, qualitative checks करने के बाद बनाई गई किताब है। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन बैंक में अगर आप देखेंगे, हर क्वेश्चन के साथ कहाँ पे वो पूछा गया था उसका सोर्स। यही नहीं, आप आम क्वेश्चन बैंक से कंपेयर करेंगे तो आपको समझ में आएगा सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों को क्या किया जाता है, बोल्ड किया जाता है। रिवीजन के समय से इतना इतना पढ़ना, ये एक एक शब्द देख के मैंने बोल्ड करें कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है, इसे करो। प्लस जहाँ पे भी लेंदी आंसर्स होते हैं वहाँ पे क्या किया जाता है, पॉइंट्स बनाने हैं तो पॉइंट्स बनाए जाते हैं। कई जगह पॉइंट्स होते नहीं है पर अपन क्रिएट करते हैं, तो वहाँ पे फिर क्या करते हैं, बुलेट पॉइंट्स दे देते हैं। तो ये हो सकता है इंस्टीट्यूट के आंसर में आप देखोगे सजेस्टेड आंसर में तो पूरा पैराग्राफ दिखेगा, पर उसे पार्ट्स में बांट दिया ताकि इसको पढ़ने में आपको ईज रहे, रिटेन करने में ईज रहे। जितने भी आपके क्वेश्चंस एक जैसे होते हैं सिमिलर, उन सबको अल्टरनेट करके डाल दिया जाता है। ये सिमिलर क्वेश्चन है तो जो लेटेस्ट आया है या एग्जाम में आया है या स्टडी मटेरियल में, उसको टॉप पे रखते हैं और अदर्स को नीचे रखते हैं। जैसे ये देखिए, ताकि आपको एक क्वेश्चन बैंक में कभी भी ऐसी फील नहीं आए कि मैं एक ही एक क्वेश्चन बार बार सॉल्व कर रहा हूँ। हर क्वेश्चन अपने आप में यूनिक है, एक जैसे क्लब कर। प्लस आपको ये एक्सेस मिलेगा, फास्ट की ऐप पे जाना है, क्यू आर कोड स्कैन करना है, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की आपको कमेंट्री मिलेगी। ये अभी एक्टिवेट नहीं हुए, ओल्ड कोर्स के एक्टिवेटेड है, आपके एक्टिवेट होने में समय लगेंगे। यानी आपको घर में किसी भी क्वेश्चन पर डाउट है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं। आप कभी Telegram भी फॉलो करते होगे अपना चैनल, तो आप देखोगे AUDIT के आपको बहुत कम क्वेश्चंस दिखते हैं। उसका कारण ही सबसे बड़ा ये है कि हर क्वेश्चन AUDIT की क्वेश्चन बैंक में थाउजेंड प्लस क्वेश्चन है और हर क्वेश्चन का एक ऑडियो पॉड रिकॉर्डेड है। फास्ट की ऐप पे जाइए, क्लिक करिए, मस्ती से सुनिए। मेरी तरफ से सारे आंसर उसमें दिए, कमेंट्री है पूरी, और ऐसा नहीं क्लास में जो समझाया उसकी कमेंट्री अलग से एक एक वॉइस नोट रिकॉर्ड किया, हर क्वेश्चन समझाया, इसमें ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना है, गलती होती है बच्चे से, ये थ्योरी है, इसको ऐसे याद रखना है।
तो आपको क्वेश्चन से कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि फास्ट ट्रैक में रेगुलर के कंपैरिजन में काफ़ी कम क्वेश्चन सॉल्व होते हैं क्लास में। तो आप इसका फ़ायदा उठा के क्या करोगे, इसे कवर कर दोगे और हमारा टाइम हम क्या करेंगे थोड़ा सा यहाँ पे यूटिलाइज कर लेंगे। क्वेश्चन बैंक से रिलेटेड एक बहुत अच्छी चीज़ आपको बताता हूँ, एम सी क्यू। सारे नाइनटीन चैप्टर्स, हर चैप्टर के साथ में आपको शुरू में एक इंटीग्रेटेड एम सी क्यू प्रैक्टिस का और फिर उसके इंडिविजुअल एमसीक्यूज कहाँ से लिए गए, ये इंस्टीट्यूट की पुरानी आई सी आई के स्टडी बुकलेट, जो जो रेलेवेंट टॉपिक्स थे वो सारे, प्लस आर टी पी एम टी पी में जो अवेलेबल क्वेश्चंस थे इंस्टीट्यूट के लेटेस्ट कंटेंट और मटेरियल से, प्लस इन सब के अलावा आपको भी पता नहीं होगा ये चीज़, इंस्टीट्यूट ने अब से आपको स्टडी मटेरियल आई सी आई की ऐप में और वेबसाइट में देना शुरू कर दिया है। आप यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन पे जाएंगे और यहाँ पर जब आप अपना लॉगिन डालेंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर, अब मेरे को तो दिया नहीं है, मैं तो मेंबर, पर अपन ने जुगाड़ लिया, तो आपको अंदर M C Q case study scenario मिलेगा प्रैक्टिस करने, और उसके अंदर जाओगे तो आपको इंटीग्रेटेड केस स्टडी और इंडिविजुअल केस स्टडी मिलेगा। वहाँ पे आप सॉल्व तो कर लोगे, गलत कर लोगे, रिव्यू भी कर लोगे, पर पढ़ने के लिए तो फिजिकल बुक चाहिए। वो सारे क्वेश्चन इंस्टीट्यूट के उठा के आपकी इस एम सी क्यू बुक में डाल दिए हैं, जो अभी आपको किताबों का सेट मिलेगा उसमें मिलेगा। और इन सारे क्वेश्चंस के सामने रेफरेंस दे दिया है आई सी आई के नाम से। तो आई सी की एम सी क्यू बुकलेट, यानी जो पहले एम सी क्यू बुकलेट आती थी, और कहीं पर भी अगर आपको प्लेन I study material reference दिया है, यानी ये जो नया स्टडी मटेरियल है इंस्टीट्यूट का, ये वहाँ से उठाया गया क्वेश्चन है। और कहीं पर भी अगर रेफरेंस में सिर्फ आई सी आई लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये इंस्टीट्यूट के नए क्वेश्चन है जो हमने इंस्टीट्यूट की कहाँ से ऐप से शामिल किया। एक और चीज़ करिए कि आपको साइड में ही आंसर दे दिए, यहाँ पे बोल्ड नहीं किया ताकि आप इंडिपेंडेंटली देख सको, पीछे नहीं दिया ताकि पन्ने नहीं पलटाना हो, साइड में दिया ताकि आप यहाँ पे बुक मार्क लगाइए और सॉल्व करिए और देखिए सही है या नहीं है। जो गलत हो जाए स्टार मार्क कर दीजिए ताकि आपको रिव्यू करने। We think this M C Q booklet is also very fairly researched and presented, and you should really be very, very happy and contented with the material. It is prepared with a lot of accuracy. ये कुछ नंबर्स वगैरह आप देख सकते हो, एडमिन इश्यूज वगैरह हैं तो आपको कहाँ पे बात करनी है, मुझसे कभी भी डायरेक्ट चैट करना है व्हाट्सएप कर दीजिए, कॉल करना है तो टाइम मांग के कॉल कर लीजिए। एमसीक्यू प्रैक्टिस आप फास्ट के ऐप में भी कर सकते हो, बुकलेट आपको फिजिकल मिलेगी वहाँ पे भी कर सकते हो, आपकी जैसी इच्छा है। Telegram चैनल सभी को सब्सक्राइब करना है, कंपलसरी है, सारी अपडेट्स वहीं पे शेयर की जाएगी। अगर आप कोई अपडेट मिस कर रहे हो तो सिर्फ इसलिए क्योंकि आपने Telegram चैनल पे नहीं देखा। व्हाट्सएप कम्युनिटी वगैरह अपनी है, आप उससे कनेक्टेड रह सकते हो। ये सारा सब्जेक्ट के बारे में हो गया, बैच के बारे में हो गया, एक इंपॉर्टेंस लेवल मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिया। अब इसकी ज़रूरत है नहीं है <clears throat> as in जो मैपिंग हम करते थे। This is basically your overall introduction. We have two open minutes. You have any kind of queries, you think मैंने कोई चीज़ टच अपॉन नहीं करी, आप बोल सकते हो। Otherwise this uh, completes my introduction of today and we are good to start with it.
किताबें दोस्तों जो आपकी ब्रह्मास्त्र आती है, और आप देखेंगे AUDIT की ब्रह्मास्त्र, तो ये इस तरह की किताबें। हालांकि what we have done is आपको <clears throat> स्पाइरल में मिलेगी ये किताबें। There are ऐसे भी होती है, ये बाइंडिंग फॉर्म में भी होती है और स्पाइरल में भी होती है। दोनों के अपने फ़ायदे नुकसान हैं। तो what you will be getting would be spiral books. उसको पढ़ना थोड़ा ईजी है, पूरी फोल्ड हो जाती है और आपको थोड़ी सी स्पेस वगैरह भी अच्छी मिलेगी उसमें लिखने की। तो ये ब्रह्मास्त्र दो वॉल्यूम में, ऐसी एक क्वेश्चन बैंक और गेम। कोई भी चीज़ मैंने छोड़ दी है तो एक बार बता दीजिए, आपके कोई डाउट्स है तो पूछ लीजिए, नहीं है तो फिर आदेश करिए। तो फिर अपन पहला चैप्टर शुरू करते हैं प्रोफेशनल, जिसे हम कोड ऑफ एथिक्स भी। क्लास में बहुत सारे एमसीक्यूज हम सॉल्व करते हैं, किसमें? Regular batch. जितने भी क्लास में एमसीक्यू सॉल्व किए हैं रेगुलर बैच में, उसकी पीडीएफ आपके साथ शेयर हो जाएगी गूगल ड्राइव पर, जिसमें M C Q, options, correct answer, कहीं पर अगर एक्सप्लेनेशन है तो एक्सप्लेनेशन। इसे हम रेगुलर बैच में शेयर करते हैं लेक्चर वाइज, आपके साथ शेयर कर देंगे इसको चैप्टर वाइज। तो ये रेगुलर बैच के क्लास में सॉल्व किए गए एक सौ तीन एमसीक्यूज हैं प्रोफेशनल एथिक्स के। ये सब प्रोफेशनल एथिक्स के एमसीक्यूज हैं, ये आपके साथ वहाँ शेयर कर। आप चाहो तो प्रिंट निकाल लो, आप चाहो तो आपके पास रख लो। ये क्या ऑलरेडी अपनी किताब में, ये उस तरह के एमसीक्यू नहीं है, ये कॉन्सेप्ट डेवलप करने के लिए जो क्लास में पूछे जाते हैं ये उस तरह के एमसीक्यू। इसमें सब में आपको चार ऑप्शन भी नहीं मिलेंगे, एक दो। This is more of concept builder question. ये सब पीडीएफ डाउनलोडेबल फॉर्मेट में, you don't have to worry. चलो दोस्तों, अब आदेश करें तो अपन शुरुआत करते हैं। हमारे सबसे पहले चैप्टर से शुरू करेंगे, जो कि इंस्टीट्यूट का आखिरी चैप्टर है, वाओ, जिसका नाम है professional ethics and liabilities of audit. चलिए दोस्तों, तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम हमारे चैप्टर नंबर नाइनटीन की, जिसका नाम है professional ethics liabilities of auditors. क्या है ये पर्टिकुलर चैप्टर? इसमें सिर्फ और सिर्फ कोड ऑफ एथिक्स और प्रोफेशनल एथिक्स की बात होने वाली है। प्रोफेशनल एथिक्स क्या होता है प्रभु? Code of ethics, professional ethics, यानी कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट का कोड। ये वो कोड है दोस्तों जो बताता है कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को क्या चीज करने की परमिशन है, क्या चीज करने की परमिशन नहीं है। जैसे कि आपने देखा होगा, क्या एक चार्टर्ड अकाउंटेंट ऐसे आपने देखा है कभी कि एडवर्टाइजमेंट कर रहा है, बड़े बड़े होर्डिंग्स लगा दिए, दिवाली धमाका, धनतेरस पर पाहिए, tax audit income tax return file करने पर भारी छूट।
ये आपने बोला नए साल का धमाका, शुरुआत करिए नए साल की नए लोन के साथ, आपका फाइनेंसर आपका सीए। वैलेंटाइन धमाका, आपके साथ उसका रिटर्न फ्री। या फ्रेंडशिप डे धमाका, बनाइए हमें अपना दोस्त, मैनेज करेंगे हम आपके इन्वेस्टमेंट्स, दिलवाएंगे हमको शानदार रिटर्न्स। ऐसी रेडियो में जिंगल चालू कर दिया एक चार्टर्ड अकाउंटेंट ने, हमसे सस्ता और अच्छा कहीं नहीं, कोई नहीं। क्यों नहीं कर पाता एक चार्टर्ड अकाउंटेंट? क्या मना करा है उसको कहीं, या पैसे खूब खर्च हो जाते हैं उसके? मना किया है। कहां मना किया है? Professional ethics, code of ethics में। ओके, किसी ने सवाल पूछा है स्टडी मटेरियल कब मिलेगा? ओहो, आपको जान के ताज्जुब नहीं होना चाहिए इस बात पे कि दोस्तों स्टडी मटेरियल आपका within a day's time dispatch हो जाएगा। क्या बात कर रहे हो, यानी फास्ट ट्रैक के स्टूडेंट्स को स्टडी मटेरियल अभी मिल जाएगा? जी हाँ सर। कोई किताब कौन सी वाली, पहले इनिशियल नोट्स? नहीं नहीं, सारी किताबें, एम सी क्यू, क्वेश्चन बैंक, ब्रह्मा, सब कुछ, सारा सेट एक साथ, complete, updated, revised, full. Regular batch करने के साथ साथ वहां जहां भी थोड़ी बहुत इधर उधर कुछ भी एरर्स थी उन सबको भी करेक्ट करके अपडेट करके सब आपके साथ शेयर करते। एरर्स एज इन टाइपिंग, ये वो थोड़े बहुत कुछ भी इश्यूज थे सब अपडेटेड। अब दोस्तों आइए प्रोफेशनल एथिक्स की बात कर रहे थे तो हमने कहा कि यार ये वो एथिक्स है, ये वो कोड है जो हमें रोकता है कि ये ये चीजें मत करो, करोगे तो गिल्टी माने जाओगे। तो इंस्टीट्यूट ने एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए कोड बनाया जिसे क्या कहते हैं, प्रोफेशनल एथिक्स। जैसे कि उदाहरण के तौर पे एक बात बताइए, <clears throat> suppose एक लॉयर के पास एक चोर जाता है, एक गुंडा जाता है, एक मर्डरर जाता है और बोलता है वकील साहब बचा लो। वकील साहब ने बोला क्या हुआ, देख के तो लग रहा है मर्डर करके आए हो। हम बोला नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं। वकील साहब झूठ मत बोलो, हमसे झूठ मत बोलो, सच सच बताओ। बोले हाँ हो तो गया है, पर ऐसा हमें लग रहा है कि नहीं हुआ है, पर लोगों ने देखा कि हुआ है, आप बचा सकते हो। वकील साहब ने बोला कैसी बात कर रहे हो, कोई दिक्कत, सही जगह आए हो तुम, पचास लाख रुपए दो और मजे से घूमो, कोई चिंता की बात, छह महीने में बरी हो जाओगे। वकील को पता है, वो वो खुद कह रहा है कि मर्डर किया है, फिर भी वो उसे बचा रहा है। अब एक बात करते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट की। आप लोग चार्ट पे लिखते जाना। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास भाई आता है और बोलता है अरे सर टैक्स में फ्रॉड हो गया हमसे, हमने चोरी करी थी बहुत बड़ी, और हमें लग रहा है इनकम टैक्स वाले पकड़ लेंगे, अब आप किसी तरह से गली गलियारे निकालो, हमारी बुक्स वुक्स सही करवाओ और हमें बचाओ इससे। क्या एक सीए भी वकील की तरह अपने क्लाइंट का एडवोकेट बनके उसके फेवर के लिए काम कर सकता है और उसका काम ही एक्सेप्ट करके उसकी टैक्स की चोरी को किसी तरह से छुपा बचा या उसकी सज़ा कम करवा सकता है?
दोस्तों, इस सवाल का जवाब डिपेंडेंट है professional ethics, code of ethics, code of conduct. Lawyer का कोड ऑफ कंडक्ट कहता है कि a lawyer is duty bound only to its client. It says neither the client nor the lawyer is the one who decides what is right or wrong, what is the truth. ये कोर्ट डिसाइड करे, जज डिसाइड करे। And everybody has a fair right of trial. तो अगर एक मर्डरर का भी केस अगर कोई लॉयर लेता है तो उसके ऊपर बार काउंसिल, जो उनकी बॉडी है, जैसे हमारी आई सी आई काउंसिल है वैसे उनकी बार काउंसिल है, उनके ऊपर कोई लीगल एक्शन नहीं लेंगे। क्यों? क्योंकि उनको उनके एथिक्स में अधिकार दिया गया है कि वो अपने क्लाइंट के एडवोकेट बन सकते हैं बन सकते हैं और उसे उसका एक फेयर ट्रायल का अवार्ड राइट है। हालांकि उन्हें भी कहा गया है कि वो विटनेस के साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे, कोई अनैतिक कार्य नहीं। और उन्हें यह भी कहा गया है कि वो अपने क्लाइंट की सच्ची बातें जो उन्हें पता है वो कानून से भी छुपा सकते हैं। आपने किसी मूवी तक में नहीं देखा होगा, रियल लाइफ में तो बहुत दूर की बात है, कि प्रोसिक्यूशन के लॉयर ने डिफेंडेंट के लॉयर को ही कटघरे में खड़ा कर दिया, बोले अब हम वकील साहब को ही कटघरे में बुलाना चाहते हैं और वकील साहब से ही हम सवाल पूछना चाहते हैं, क्योंकि इनको तो सब पता है और बहुत धार्मिक आदमी, गीता पे हाथ रख दी तो कभी झूठ नहीं बोलते। हमने बोला वकील साहब गीता पे हाथ रखो, कसम खाओ गीता की, जिस पे हाथ रखा है उसकी भी, और जानते हैं उनके लिए कौन है गीता दूसरी, और बताओ सच सच क्या है। अब उसको तो सब पता है, तो अधिकार ही नहीं है। आपको मालूम है किसी क्लाइंट के वर्किंग पेपर्स या डॉक्यूमेंट से रिलेटेड किसी लॉयर के यहाँ कभी ना इनकम टैक्स वाले, ना इंडियन एविडेंस एक्ट वाले, कोई भी व्यक्ति, कोई भी पर्टिकुलर इंडियन एविडेंस एक्ट वाले नहीं, इनकम टैक्स वाले या सी बी आई वाले या एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट वाले या कोई भी इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी वकील के यहाँ पे जाके, लॉयर के यहाँ जाके उसके क्लाइंट के डॉक्यूमेंट्स सीज डिमांड नहीं कर सकती, क्योंकि इंडियन एविडेंस एक्ट में वकीलों को अधिकार दिया गया है कि वो अपने क्लाइंट के रिकॉर्ड्स कानून से भी प्रोटेक्ट करके रख सकते। They have that shield. लेकिन हमारे कोड ऑफ एथिक्स में ऐसा नहीं बोला गया कि आप क्लाइंट की गलत है तो भी मदद कर दो। ऐसा नहीं बोला गया है कि क्लाइंट आके आपको बता रहा है फ्रॉड तो आप बोल दो ठीक है भैया चलो मैं देखता हूँ क्या करना है। इनफैक्ट हमारा एथिक्स तो बोलता है कि तुम्हें क्लाइंट के फ्रॉड्स पता पड़े तो क्लाइंट को बोलो तू बता, तू नहीं बताएगा तो मैं बताऊंगा, या मैं छोड़ रहा हूँ असाइनमेंट, मैं नहीं कर पाऊँ। मेरे पास तो इनकम टैक्स वाले आ गए और बोले तुम्हारे क्लाइंट का जो जो वर्किंग पेपर तुम्हारे पास है सब दो, तो भी मुझे देना पड़ेगा, मैं उसके लिए भी मना नहीं कर पाऊंगा। क्यों? क्योंकि मेरे एथिक्स अलग है और उनके एथिक्स। सुन के आपको लग रहा होगा सर लॉयर वाले एथिक्स बढ़िया लग रहे हैं, पर एक चीज समझिए दोस्तों, लॉयर का काम और हमारे काम में फ़र्क है। हम क्या अटेस्ट कर रहे हैं? हम सत्य चीज़ को अटेस्ट कर रहे हैं कि ये सत्य ऐसा हुआ है, ये हमारा काम। हमारा काम क्लाइंट को बचाना नहीं, वो लॉयर का काम है। तो सबकी रोल्स अलग अलग है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज अलग अलग है। काफ़ी हद तक कोड ऑफ एथिक्स आपको डिफाइन करता है कि आपकी क्या बाउंड्री है, आउटलाइन है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है in general towards the profession. तो आपसे एक बढ़िया सवाल पूछता हूं दोस्तों, ऐसी जनरल नॉलेज चेक करने के लिए, कोड ऑफ एथिक्स आपके हिसाब से आखिरकार कमबख्त ये चीज क्या है? <coughs> कोड ऑफ एथिक्स, और इसे प्रोफेशनल एथिक्स भी कहते हैं। <coughs> एक्सक्यूज मी, ये क्या है आखिरकार? It is an act और it is a set of rules, या it is basically <clears throat> a kind of a guideline, or it is a manual containing provisions of act, rules, guideline. क्या लगता है तुमको, है क्या कोड ऑफ एथिक्स? एक किताब है, एक एक्ट है, एक डॉक्यूमेंट है, कैसे है, क्या बनाया गया है, समझो थोड़ा दोस्तों। ये एक मैनुअल है जिसके अंतर्गत chartered accountant act nineteen forty nine, C A regulations nineteen eighty eight, council की गाइडलाइंस, एडवर्टाइजमेंट, वेबसाइट अलग अलग तरह की, इन सब के सिलेक्टिव प्रोविजंस उठा उठा के डाले, सिलेक्टिव प्रोविजंस उठा उठा के डाले, जिसका एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को पालन करना है, नहीं करने पर इंस्टीट्यूट उसके अगेंस्ट में misconduct, disciplinary action, misconduct disciplinary actions का मतलब इंस्टीट्यूट बोलेगा तुमने गलत किया, अब हम तुम्हें जिम्मेदार ठहराते, हो सकता है तुम्हारी AUDIT करने के पावर छीन ले इंस्टीट्यूट, हो सकता है तुम पर पेनल्टी लगा दे, तुम्हारी मेंबरशिप सस्पेंड कर दे, बहुत सारे अधिकार हैं उनके, वही सब पढ़ना है आपने। तो ऐसा है कि सीए एक्ट में तो बहुत सारे प्रोविजन है, अब उसमें कुछ ऐसे भी प्रोविजन होंगे कि भैया काउंसिल का इलेक्शन कैसे होएगा, कौन इलेक्ट कर सकते, उसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, वोटिंग कैसे होएगी, कैंडिडेट आपको खड़ा होना है तो आपकी एलिजिबिलिटी क्या होना चाहिए, वो सब चीज़ों का कोड ऑफ एथिक्स से वास्ता कम है। तो एथिक्स में सिलेक्टिव प्रोविजंस दिए।
जैसे कभी आपने वो रुस्तम मूवी देखी हो जिसमें विक्रम माखीजा का ढिशक्याऊं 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 तीन शॉट में गोली चला चला कर खून कर देता है अपने अक्षय पाजी रुस्तम, खुद का केस लड़ते। कोर्ट में बोला जाता है कि भैया तुमने विक्रम माखीजा का गुस्से में तीन गोलियां क्लोज कॉम्बैट में चला दी, तुमने खून किया है, तुम्हारे इरादे थे खून करने के, ऐसा प्रोसिक्यूशन का लॉयर कहता है। और वो, वो नेवी का मैनुअल खोलता है और बोलता है अच्छा we like to draw your attention to page number so and so, point number so and so of the Navy's Brahmastra, oh sorry sorry Navy manual, जिसमें हमें सिखाया जाता है ट्रेनिंग के दौरान कि in a close combat you should always fire in rounds of three, and it was because of that of my training कि हमारी क्लोज कॉम्बैट हुई, उसने हमें हड़पा, हमने उस पर झड़पा, इसलिए हमने तीन में राउंड में शूट किया। आप विजुअलाइज कर सकते हो बेसिकली दोस्तों, लव ट्रायंगल जैसी चीज़ थी, अक्षय कुमार ऑपोजिशन में और इधर उसकी वाइफ, इनके कुछ आपस में ट्रायंगल के लफड़े, भाई ने कुछ गलत किया तो इसने उड़ा दिया। मूवी नहीं देखी है तो ब्रीफ दे, पैसे वसूल हो गए आपके, तीन सौ रुपये बच गए, पॉपकॉर्न के पाँच सौ अलग। तब आप समझिए दोस्तों कि वो जब उसने नेवी का वो मैनुअल खुलवाया, अपनी बाकी सब चीज़ों से कोई मतलब और वास्ता नहीं है, मैं जो बता रहा हूँ तुमको वो समझो। वो नेवी का जो मैनुअल अपन ने ओपन करवाया वो क्या है, वो नेवी का कोड ऑफ एथिक्स है। ऐसे ही लॉयर का एथिक्स होगा, डॉक्टर्स का होगा, हर प्रोफेशनल का होता है। तो हमारे चार्टर्ड अकाउंटेंट का कोड ऑफ एथिक्स है जिसे दो हज़ार बीस में रिवाइज किया गया और तीन किताबें पब्लिश करी गई कोड ऑफ एथिक्स की। ओ my goodness, ये सवाल मैंने पूछा था दोस्तों, और जिन लोगों ने सही जवाब दिए हमारे टॉप सिक्स लीडर बोर्ड में नाम दिखते हैं। ये हमारे टॉप छह बच्चे हैं जिन्होंने सही जवाब दिए हैं, और बहुत सारे हैं, पर कौन बनेगा करोड़पति में टॉप छह ईयर है विद the timings, कितने समय में सही जवाब दे पाए। लाइव वालों के अलग ही आनंद। आइए दोस्तों लाइव में स्वागत है आप सभी का। तो क्या किया गया दोस्तों, ये कोड ऑफ एथिक्स बनाया गया तीन वॉल्यूम में, volume one, volume two, volume three. Volume one में इंटरनेशनल कोड है हमारे सिलेबस में, वॉल्यूम टू में डोमेस्टिक कोड है हमारे सिलेबस में, वॉल्यूम थ्री में सिर्फ केस लॉज है, वो आपके सिलेबस में नहीं है, क्योंकि हम आईफैक एक इंटरनेशनल बॉडी है, उसके मेंबर है आई सी ए आई भी, तो जो इंटरनेशनल कोड ऑफ एथिक्स है वो भी हमारे यहाँ मैंडेटरी है फॉलो करना, वो पूरा वॉल्यूम वन में, उसे ब्रीफ में पढ़ना है अपने। फिर अपन ने एक इंडिया के लिए अलग कोड बना रखा है जो कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करता है बट ज़्यादा डिटेल्ड है, उसे डोमेस्टिक कोड बोल सकते हो आप समझने के लिए, वो वॉल्यूम टू है। और अभी तक जितने भी कोड ऑफ एथिक्स से रिलेटेड केसेस हुए हैं उनके केसेस का एक कंपाइलर दिया गया है जो वॉल्यूम थ्री है।
केस लॉस पढ़ने की हमें कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आपके सिलेबस में नहीं है, तो हमें सिर्फ वॉल्यूम वन और टू का एक्सट्रैक्ट पढ़ना है जितना आपके स्टडी मटेरियल में है। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे वॉल्यूम टू से, जिसे कहते हैं डोमेस्टिक कोड। जनरल नॉलेज के लिए इतना आपके काफ़ी है। आपकी ब्रह्मास्त्र जब आपके हाथ में होंगी तो आप जब देखेंगे तो इसमें फर्दर सब इंडेक्स दिया गया है, वॉल्यूम वन, वॉल्यूम टू। अभी अपन शुरुआत कर रहे हैं वॉल्यूम टू से। एग्जाम में क्वेश्चंस नॉर्मली प्रोफेशनल एथिक्स का ट्वेल्व टू फिफ्टीन मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव में वेटेज होता है। हमेशा मैं वेटेज डिस्क्रिप्टिव के ही लिखूंगा, ये याद रखिएगा। AUDIT में सॉरी <clears throat> बारह से पंद्रह मार्क का इसका वेटेज होता है। तीन क्वेश्चंस आते हैं, आप देखेंगे टू टू थ्री क्वेश्चंस आपके डोमेस्टिक कोड से ही आएंगे, जीरो टू वन क्वेश्चन आपका इस्बा कोड से आता है या इंटरनेशनल कोड। तो इम्पॉर्टेंट हमारे लिए यही है। डोमेस्टिक बेस्ड प्रोविजंस में भी अलग अलग प्रोविजंस दिए गए हैं, जिनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर टू और चैप्टर थ्री है। हमारा नाइन्टी परसेंट टाइम इन दो चैप्टर्स को ही पढ़ने में जाएगा, यही मेजर कंटेंट है, बाकी सब दस परसेंट टाइम में पूरा कवर हो जाएगा। हम सीक्वेंशियली नहीं पढ़ रहे हैं चीज़ों को, हम कैसे पढ़ रहे हैं चीज़ों को, जैसे सही तौर पे पढ़ना चाहिए, जिससे आपकी समझ अंडरस्टैंडिंग सही तौर पे बनेगी। इसलिए पहले वॉल्यूम टू फिर वॉल्यूम वन, वॉल्यूम टू के बाद वन और अच्छे से समझ, तो इंपॉर्टेंट भी ये ज़्यादा है। वॉल्यूम टू जिसे अपन आई सी ए आई कोड या डोमेस्टिक कोड बोल सकते हैं, याद रखने की ज़रूरत नहीं है वॉल्यूम टू वन, बट आप जनरली समझिए इसमें क्या क्या मुद्दे हैं। तो इसका चैप्टर वन भी अपन बाद में डिस्कस करेंगे, अभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले अपन शुरुआत करते हैं यहाँ से चैप्टर टू। ये आपका page number nineteen point nineteen होना चाहिए और ये चैप्टर टू वगैरह सब दिमाग से हटा दो। सबसे पहले अपन क्या डिस्कस कर रहे हैं, आई सी ए आई का डोमेस्टिक कोड। आप यूँ समझ लो दोस्तों कि ये और अगले सेशन के बाद आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कोड में होता क्या क्या है। ये सब समझने से पहले मेरा आपसे एक सवाल है। मैंने आपसे एक जनरल सा सवाल पूछा था, क्या एक चार्टर्ड अकाउंटेंट एडवर्टाइज कर सकता है? Can a C A advertise his services in mass media? Usually yes, without any restrictions. No, no if he is a C A in practice. Yes if he is in business not practice. ऐसे ही पोल पूछी आपसे, करेक्ट इनकरेक्ट नहीं पूछा है, ट्राई करिए अगर आप करना चाहें तो। थोड़ा हौले हौले स्टार्ट करेंगे दोस्तों, एक बार ग्रिप बन जाए अपनी कंसेप्ट के ऊपर, स्पीड बढ़ जाएगी।
एक सीए जो सेवाएं दे रहा है उसके धंधे में, बिजनेस में सेवाएं, क्या वो उसका मास मीडिया में जनरली एडवर्टाइजमेंट कर सकता है? तो भाई अगर मैं एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, नहीं कर सकता, पर मैं प्रैक्टिसिंग सीए ही नहीं हूँ। अरे भैया मैं तो बोर्ड का मालिक हूँ और शार्क भी हूँ, और मैं तो आए दिन जहाँ मौका मिलता है चले जाता हूँ अपना एडवर्टाइजमेंट करने, मार्केटिंग करने, तो कोई बुराई है क्या? इंस्टीट्यूट क्या रोकेगा मुझे? सवाल ही नहीं उठता भाई। अपन प्रैक्टिस में ही नहीं, बिजनेस में, अपन कोचिंग में प्रैक्टिस में ही नहीं, और अपन अपनी कोचिंग एडवर्टाइज करना चाहते हैं, कोई दिक्कत है क्या? काहे की दिक्कत है बॉस, क्या प्रॉब्लम है इसमें? यानी इंस्टीट्यूट किसको रिस्ट्रिक्ट करेगा? सीए इन प्रैक्टिस को रिस्ट्रिक्ट। किसे रिस्ट्रिक्ट करेगा? चार्टर्ड अकाउंटेंट इन प्रैक्टिस को रिस्ट्रिक्ट। बिजनेस कर रहे हो तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप करो ना एडवर्टाइज, बस भाई एडवर्टाइजमेंट आपकी ऐसी नहीं होना चाहिए जो इंस्टीट्यूट के प्रोफेशन की रेपुटेशन को डैमेज करे, वो अलग बात है। बट अदरवाइज डेफिनेटली ये बात तो तय है कि भाई इंस्टीट्यूट क्या करेगा, प्रैक्टिसिंग सीए को बोलेगा भाई तू एडवर्टाइज मत कर यार, अच्छा नहीं लगता है, ठीक नहीं लगता। तो सही आंसर इसमें सी होना चाहिए। तो अब अगला सवाल होता है कि भैया सीए इन प्रैक्टिस किसे माना जाता है? आप चैट में बताइए जरा सीए इन प्रैक्टिस किसे बोलेंगे। यानी अब आपके हिसाब से सीए दो प्रजाति के हो गए, एक प्रैक्टिसिंग एक नॉन प्रैक्टिसिंग, जो प्रैक्टिस कर रहा है जो नहीं कर रहा है। Practising chartered account, C A in practice किसे कहोगे? हम्म, good question sir. जिसके पास सीओपी है वो सीए इन प्रैक्टिस है। तो अगर आप ऐसा सोचते हो कि जिसके पास सीओपी है वो सीए इन प्रैक्टिस है, तब आप एक चीज समझो क्या होगा, बहुत ध्यान से समझना चीज को। कपिल भाई ने आंसर दिया है C A holding C O P is a C A in practice. तो कपिल जैन बन गए आगामी अटेम्प्ट में चार्टर्ड अकाउंटेंट। यार बधाई बधाई बधाई। अब इन्होंने बोला कि यार क्या करें, तो इनके लाइफ में फंडामेंटल क्लियर थे, लग गई तो जॉब, नहीं लगी तो प्रैक्टिस, जब गई तो ठीक, नहीं जमी तो कोचिंग। भाई मेरे को ऐसे मत देखो, मेरी जॉब लग गई थी ठीक ठाक। तो भाई ने क्या किया, जॉब की जगह बहुत जगह ट्राई किया, पर ऐसा कोई कंपनी लगी नहीं जहाँ इनको लगा ज्वाइन करना चाहिए, तो इन्होंने प्रैक्टिस शुरू कर दी। ऐसे भी जहाँ इन्होंने आर्टिकलशिप की थी वहां से इन्होंने बहुत कुछ सीखा है कि लाइफ में क्या क्या नहीं करना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि यार अपन क्या करेंगे, अपन अपने सीए जैसी हल्की फुल्की प्रैक्टिस नहीं करेंगे, अपन करेंगे बड़ी प्रैक्टिस, बड़ा काम। तो इन्होंने सबसे पहले शुरुआत किससे करी, एक बड़ी सी पार्टी रखी, सीए बनने की खुशी रख सकते क्या दिक्कत।
कई सारे इनके दोस्त यार वो सब आए, <clears throat> relatives आए, कईयों ने फोन ला के बधाई दी जब पता पड़ा। <clears throat> सबने पूछा यार बताओ क्या तोहफा चाहिए पार्टी में। हमला तोहफा कुछ नहीं, हमारे नाम की पेपर में एक ऐड डाल दो कि शहर में आया नया मतलाला चार्टर्ड अकाउंटेंट जो बहुत ही कम दामों पर tax audit, company audit, bank loan, investment advisory, portfolio management, ये जमाने भर की सेवाएं देने को <coughs> ये आपके पास कोई काम हो तो काम दे। ऐसा नहीं कि हमने सिर्फ लोगों से मांगा, हमने खुद ने पेपर में ऐड दे दिया बड़ा सा, रेडियो में जिंगल चालू कर दिया। आगे अब आपके शहर में मतवाला चार्टर्ड अकाउंटेंट, अभी तक क्या आपका सीए आपको लूट रहा था, छोड़ दीजिए उसके, क्योंकि आप पाएंगे अब सच्चे दामों पर सच्ची क्वालिटी, भरोसेमंद सेवाओं के साथ। Facebook, Instagram, Social Media पे ऐसे छाया हुआ है पूरा चार्टर्ड अकाउंटेंट। भाई ने मॉल में तो ऑफिस लिया है अपना, बड़ा सा बोर्ड शोर्ड लगाया अभी सीए के नाम का, opening soon, C A first of the world in the mall, address में लिखा हुआ है near McD's, Phoenix mall near McDonald's ground floor. भाई ने ऐसे पर्चे छपवा रखे, पोस्टर लगवा रखे, हर जगह छाया हुआ है, मतलब आप समझो ही नहीं। फाइनली पेपर में एक दिन उसने इश्तिहार दिया और उसने कहा रेडिसन होटल चौराहे पर बड़ा जमावड़ा है, आइए और आपकी सारी सीए संबंधित समस्याओं का समाधान पाइए। ये पूरा एक छोटा सा लिखा है पेपर में और बड़े से में लिखा है फॉलोड बाय फ्री डिनर। लोग आए, जन सैलाब, जन सैलाब उमड़ पड़ा, ऐसी भीड़ लगी हुई है। सब लोग बोले अरे यार ये कौन सी है कौन सी है। अच्छा जो सीए लोग थे अपने शहर में उनको भी बहुत मिर्ची लगी, वो भी बता रहे, बोले यार ये है कौन सी है, ऐसी काम कर रहे हैं। कईयों ने कंप्लेन कर दी, प्रेसिडेंट साहब भी आए, उनको भी बुलाया, उनको बोला यार ये क्या हो रहा है, ये आप देखो ये चार्टेड अकाउंटेंट बना है लड़का अभी और ये ऐसी एडवर्टाइज कर रहा है और हमारे क्लाइंट आके हमें बोल रहे हैं कि यार तुम टैक्स AUDIT के दस हज़ार रुपये लेते हो, सौ रुपये में कर रहे हैं। बैंक वाले बोल रहे हैं यार कॉन्करेंट AUDIT हम सोच रहे हैं चेंज करवा दे, प्रोजेक्ट फाइनेंस के लिए हमने पैसे चार्ज किए, वो आके बोल रहा है, बोले यार नीचे लोन वापस ले लो, क्या करें हम। कपिल भाई आए मंच पे, माइक थामा, उन्होंने बोला भाइयों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जो जो सेवाएं हमसे प्राप्त करना चाहता है, रजिस्टर लिखा हुआ है, रजिस्टर पे अपना सीरियल नंबर लिखिए और आगे आपका नाम लिखिए। जो सीरियल नंबर उतनी आपकी फीस। और हमें आपको कुछ भी नहीं कहना, आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खाना लगा हुआ है, एक एक डिश खा के जाइएगा। और लोग झूम हुए, ऐसे उमड़ पड़े, बोले हमारा सीए कैसा हो, कपिल भाई जैसा हो, कपिल कपिल कपिल। अपन निकल गए, बैकडोर गए तो प्रेसिडेंट साहब स्वयं चल के पधारे। हम तो जानते थे, देखते थे वेबसाइट पे उनका फोटो। हमने बोला प्रेसिडेंट साहब सत सत प्रणाम नमन, आइए पधारिए। हम बोला ये सब क्या चल रहा है, सीए हो तुम, किसने बनाया तुमको सीए? हमने बोला अरे आपका ही साइन आया मेंबरशिप डिग्री पे हमारी, आपको ही नहीं पता, ऐसे ही साइन कर दिया आप। बोला शट अप, पास कैसे हुए तुम्हें, AUDIT में कितने थे, चालीस, आपने बताया नाइन्टी। बोला अच्छा, कोड ऑफ एथिक्स में ही नहीं आए होंगे लगता है, कहाँ से पढ़े थे? बोला ये भी कोई पूछने की बात है। हम बोला अच्छा ये बताओ कि तुम्हें पता नहीं है कि ऐसे एडवर्टाइज करना मना है चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को? हमने बोला सर ऐसा तो हमने कहीं नहीं पढ़ा है, हमने तो ये पढ़ा है कि एक सीए इन प्रैक्टिस एडवर्टाइज नहीं कर सकता। प्रेसिडेंट साहब ने बोला हाँ हाँ भाई, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रैक्टिस एडवर्टाइज नहीं कर सकता है और तुम ये खुलेआम एडवर्टाइज कर रहे हो। हमने कहा सर सीए इन प्रैक्टिस नहीं कर सकता है, आप पहले बताओ सीए इन प्रैक्टिस थोड़ी ना है, बताओ आप सीए इन प्रैक्टिस कौन होता है? उन्होंने बोला जिसके पास सीओपी हो। हमने बोला हमारे पास तो सीओपी नहीं है। बोले सीओपी नहीं है तो फिर तुम ये सब जो काम मांग रहे हो ये सब काम करोगे कैसे? हमने बोला अरे अब लेंगे ना सर सीओपी, अच्छा वो आप आ गए, एप्लीकेशन बोलो तो आपको ही दे दूँ, आप ही ले जाना। बोले मतलब अभी तक तुम्हारे पास सीओपी नहीं है, तुमने AUDIT रिपोर्ट कोई साइन वाइन कुछ भी नहीं करी? हमने बोला नहीं सर अभी तो हम काम इकट्ठा कर रहे हैं, अब सीओपी के लिए अप्लाई करेंगे, सीओपी आ जाएगी, फिर आपके कसम एक रुपए की एडवर्टाइज नहीं करेंगे। इनफैक्ट सही बताए ना तो जरूरत ही नहीं है एडवर्टाइज करने की, इतना काम है। हम तो बोल रहे हैं आपके पास पार्ट टाइम समय हो तो आप भी आ जाओ, थोड़ा काम करवा। होश उड़ गए प्रेसिडेंट साहब के, होश उड़ गए। उन्होंने बोला यार है कौन ये, आप तो सही बोल रहे, सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस नहीं है तो सीओपी नहीं है तो सीएन प्रैक्टिस नहीं है, और सीएन प्रैक्टिस नहीं है तो एडवर्टाइज करना अलाउड नहीं है। यार ये तो अपने कोड ऑफ एथिक्स में ही लफड़ा हो गया, ये तो गड़बड़ हो गई। ऐसे तो सारे नहीं है, नए सीए धूम मचा देंगे, और ऐसे ही आजकल ऑनलाइन बहुत धूम मचाते हैं।
क्या करे समझ नहीं आ रहा। कपिल भाई एकदम मस्त इंदौर शहर में, कपिल भाई अपने, तो प्रेसिडेंट साहब ने बोला यार इंदौर शहर में आया हूँ क्या करूँ। तब एकदम से उन्होंने बोला अरे यार आप इंदौर शहर में आए, लगाओ फोन लगाओ। फोन आया, अपन क्लास ले रहे थे, अपन ने मैसेज डाल दिया सर बिजी इन क्लास। उन्होंने बोला अरे अर्जेंट है। बोला नो प्रॉब्लम, मैं भी अर्जेंट काम में हूँ क्लास में, वेट। क्लास खत्म हुई, फिर मैंने फ़ोन लगाया, मैंने बोला हेलो, बोला सार्थक सर, मैंने बोला यस स्पीकिंग। उन्होंने बोला अरे प्रेसिडेंट साहब बोल रहा हूँ। मैंने बोला मैं भी प्राइम मिनिस्टर साहब बोल रहा हूँ। बोला अरे मजाक मत करो, आई सी ए आई का प्रेसिडेंट मैं ये बोल रहा हूँ। मैंने बोला अच्छा अच्छा, अरे सर पहचाना नहीं, नंबर आपका सेव नहीं किया। बोले नहीं नहीं वो हमारे को एक ऐसी समस्या आ गई, ऐसा ऐसा हो गया है कि ये लड़का है। मैंने बोला यार सर लड़का तो अपना स्टूडेंट है, करा जो उसने वो गलत है। मैंने बोला यार वो तो लग रहा है पर कैसे गलत है, वो तो ऐसा ऐसा बोल रहा है। मैंने बोला जो भी है पर है तो गलत। बोले नहीं यार आप बताओ इसके अगेंस्ट एक्शन लेना। बोला नहीं यार अपना बच्चा उसके अगेंस्ट एक्शन लोगे तो नो कंसल्टेंसी, सॉरी, चलो मेरी क्लास है मैं जा रहा हूँ। बोला अच्छा अच्छा नहीं लेंगे पक्का एक्शन। बोला ये हुई। दोस्तों आप एक चीज समझ लो, अगर ऐसा होने लग गया तो हर सी ए सी ए बनने के बाद आग लगा देंगे, गलत है। इसलिए सबसे पहली चीज आपको ये समझना है दोस्तों, first foremost most important thing in the code of ethics which you need to understand is code of ethics सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए एक समान नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज समझो दोस्तों, कोड ऑफ एथिक्स सारे के सारे मेंबर्स के ऊपर एक समान नहीं लगता है। जो मेंबर प्रैक्टिस कर रहा है उसके ऊपर ज्यादा प्रोविजन है, और जो प्रैक्टिस नहीं कर रहा है ना उसके ऊपर इतनों से प्रोविजन है, प्रैक्टिस वाले पे इतने सारे। तो सबसे पहले ये समझना जरूरी है मेंबर इन प्रैक्टिस कौन है। और अगर मैंने बोला जिसके पास सी ओ पी है वो मेंबर इन प्रैक्टिस है, तो बिना सी ओ पी लिए आदमी सब कर लेगा, काम करने के अलावा काम मांगने के सारे काम कर लेगा। तो सिंपल सा तरीका है, सीधी सी बात बोल दो कि भैया सी ओ पी तुमको कब लेना पड़ेगा, अगर तुम प्रैक्टिस करना चाहते हो या तुम deemed to be in practice हो। अगर तुम deemed to be in practice की परिभाषा पूरी करोगे तो भी तुम्हारे पास पहले सी ओ पी होना चाहिए। और deemed to be in practice की परिभाषा दी गई है कि a member will be deemed to be in practice if he individually or in partnership with another member or specified professional for consideration provides or offers to provide any of the specified services like accounting, auditing, verification, consultancy. ये बोले सर सुनो, आपको ऐसा बोला है कि भाई सीओपी कब लेना है? जब आप प्रैक्टिस करने की चाहत रखते हो। मतलब अगर आप deemed to be in practice हो तो सीओपी पहले लेना है। आपको मान लिया जाएगा कि आप प्रैक्टिस में हो अगर आप कोई भी सेवाएं देते हो या देने का प्रस्ताव देते हो, देते हो या देने का प्रस्ताव देते हो, तो you are deemed to be in practice, and if you are deemed to be in practice you should have C O P in advance. तो दो चीजें हो गई। ए, आपने जैसे ही सर्विसेज देने का ऑफर किया, आप deemed to be in practice हो गए, तो आपके ऊपर पूरे सीए इन प्रैक्टिस वाले नियम लग गए। बी, आपको पहले सीओपी लेना चाहिए थी, आपने वो नहीं ली, तो उस सेक्शन की भी पेनल्टी आप पे लग गई। तो there is no definition of member in practice, the definition is member deemed to be in practice. Casually अपन ये कहते हैं कि जिसके पास सीओपी हो वो मेंबर इन प्रैक्टिस है, जो गलत नहीं है, बिल्कुल सही है, गलत नहीं है, पर ये चीज़ अंडरस्टूड है कि जिसने सीओपी लिया है वो सीए इन प्रैक्टिस है। कहीं लिखा नहीं है लॉ में, लॉ में डिफाइंड है member deemed to be in practice. तो पूरे कोड ऑफ एथिक्स का पहला डिस्कशन हमारा क्या है? Who is a member who is deemed to be in practice, a member of the institute. इसका मतलब सबसे पहली बात आप मेंबर हो। तो भैया मेंबर किसे बोलते हैं? कोई खास बड़ी बात नहीं है, समझ लो, कोई इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। मेंबर वो व्यक्ति है दोस्तों जिसका नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में आईसीएआई के द्वारा चढ़ाया जा चुका है। नाम कब चढ़ता है? जब आप फाइनल की एग्जाम पास करते हो, इंस्टीट्यूट को G M C S I T T जो आपकी होती है उसके पैसे का चढ़ावा देते हो, जिसके बदले में आपको कुछ शिक्षा और इम्पॉर्टेंटली एक सर्टिफिकेट मिलता है। यानी आपने अपनी प्रैक्टिकल आर्टिकल ट्रेनिंग और G M C S I T T training पूरी कर ली, प्लस और कुछ क्वालिफिकेशन से अपन आगे देखेंगे, इक्कीस साल की एज वगैरह, तो आप मेंबर बन जाओ। मेंबर बनने के लिए पहले आपको अप्लाई करना पड़ता है, अपने आप मेंबरशिप नहीं आती, अप्लाई करना पड़ता है, फीस देनी पड़ती है, और फिर सेक्रेटरी रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में आपका नाम लिखते हैं, तब आप मेंबर कहलाते हो। इसका मतलब जैसे ही तुम सीए बने उसके बाद तुमने अगर अप्लाई नहीं किया मेंबरशिप के लिए और फिर तुम ये सब एडवर्टाइज करोगे तो चलेगा क्या? हाँ चलेगा, पर तुम फिर ये भी नहीं बता पाओगे तुम एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हो। टेक्निकली जैसे ही लोग सीए बनते हो उसके बाद लिख देते ना, adding the golden alphabets before my name, dreaming of this since birth, C A Sarthak Jain. तो दोस्तों ये भी गलत है टेक्निकली, क्योंकि जब तक आपको मेंबरशिप नहीं मिली है तब तक आप सीए शब्द का प्रयोग भी नहीं कर सकते अपने नाम के साथ में, चार्टर्ड अकाउंटेंट भी नहीं लिख सकते, सीए भी नहीं लिख सकते। पर अब ऐसा है दोस्त कि कैसा लगेगा कि आज वो लड़का मेंबर बनने, सॉरी सीए पास हुआ है, इसने बोला मैं सीए बन गया, आइडियली उसको बोलना था मैं CA FINAL पास हो गया, पर उसने बोला मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, तो वो गिल्टी हो गया, तो इंस्टीट्यूट उस पर एक्शन ले लेगा। वाह, अपनी फैमिली में ऐसे लोगों का स्वागत करते हो, तो कोई एक्शन लेता नहीं है, पर टेक्निकली गलत है, एग्जाम में क्वेश्चन आया तो गलत लिखा है। इससे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझ जाओ दोस्तों, आप जो पढ़ रहे हो ना एथिक्स, वो किसके लिए पढ़ रहे हो? एग्जाम के लिए। प्रैक्टिकल लाइफ में लगाने के लिए मत पढ़ लेना, क्योंकि अगर आपने इन सारी चीज़ों का पालन कर लिया प्रैक्टिस ही नहीं कर पाओगे। भाई देखो सीधी सी बात है, सिग्नल पे रेड लाइट है तो रुकना चाहिए। अब रात के दो बजे सिग्नल बंद नहीं हुआ है, रेड लाइट है, दो मिनट का सिग्नल है, आसपास कोई नहीं आ रहा है, निकल लिए, कौन तुमको थोड़ी ना कोई चालान काटेगा, काट सकते हैं पर कोई नहीं करता, वो वाली बात है। पर अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि ऐसा किया है तो क्या गलत है, हाँ बोलना पड़ेगा भैया गलत है, ये तो अलाउड नहीं है, जो नहीं है वो नहीं है। तो never give answers based on common sense, common parlance, क्या चल रहा है उसके हिसाब से, give answers as per the books. और कभी भी लॉ कोई भी पढ़ो ऐसे ही पढ़ना। लॉ की पूरी जानकारी होना एक बात है, उसका पालन करना दूसरी बात है। जिसे जानकारी पूरी होती है ना, वो पालन नहीं भी करता है तो वो सोच समझ के पालन नहीं करेगा कि यार इसका क्या इम्प्लीकेशन होगा। इग्नोरेंस में नॉन कंप्लायंस नहीं करना है कभी भी हमें। तो ध्यान रखना दोस्तों, cheating is a crime only if you get caught, otherwise it's an art. For that you should know how to cheat, for that you should know the tricks of cheating. इसलिए कानून का पालन नहीं करना है तो पहले कानून को अच्छे से समझो। एग्जाम में ये ज्ञान मत लिखिए ना, अभी सिर्फ समझो अच्छे से। हमेशा आंसर कैसा लिखना जो कानून में दिया उसके अनुसार। <clears throat> तो आप मेंबर है इंस्टीट्यूट के, पहली क्वालिफिकेशन, तो आप बीकॉम हो और आप ऐसा कुछ करोगे तो ऑब्वियस सी बात है कि आप deemed to be in practice नहीं कहलाओ। कोई बीकॉम बोले भैया मैं चार्टेड अकाउंटेंट बन गया और मैं फ्री में सेवाएं दे रहा हूँ, तो भैया वो deemed to be in practice नहीं कहलाएगा क्योंकि वो मेंबर ही नहीं है। उसके ऊपर अलग पेनल्टी के क्लॉजेज है कि मेंबर नहीं और मेंबर बताते हो तो अलग पेनल्टी है। चलो, मेंबर को मान लिया जाएगा प्रैक्टिस में जब वो इंडिविजुअली या पार्टनरशिप, पार्टनरशिप किसके साथ हो सकती है? सीए के साथ या कुछ रिकॉग्नाइज प्रोफेशंस हैं। ये प्रोफेशंस अपन आगे पढ़ेंगे। छह प्रोफेशनल्स के साथ आईसीआई ने अलाउ करी है, आगे आपके सिलेबस में आएगा। Consideration of remuneration received और टू बी रिसीव्ड, यहाँ पे रेम्यूनरेशन का मतलब क्या है? Something in return.
तो ऐसा है कि तुमको बाबूजी ने बोल दिया सीए बनने के बाद कि सुन हमारी बुक्स अकाउंटिंग कर दे फर्म की। अब तुम ऐसे सीए बनने के बाद मस्त बैठे बोले जॉब वॉब करेंगे, मजे करेंगे लाइफ में। बाबूजी बोलते अरे जब तक लग नहीं रही है तब तक बुक्स अकाउंटिंग बना दे, रिटर्न तैयार कर दे, अभी रिटर्न की डेट आ गई फाइल करवा दे। बोला यार कैसे बचूँ कैसे बचूँ। मैंने बोला अरे पापा नहीं कर सकते, उसके लिए सी ओ पी लेना पड़ता है, मालूम है आपको, हम deemed to be in practice हो जाते हैं। तो बाबूजी ने बोला तू बेटा deemed to be in practice तब होगा जब तू कंसिडरेशन के लिए करेगा, हम तुझे कोई पैसे नहीं देने वाले। Section two sub section two says a member will be deemed to be in practice if he only performs services for consideration, you will not be deemed to be in practice. मैंने बोला बाबूजी आपको कैसे पता, आपने सीए किया है बताया नहीं? बोले नहीं नहीं यार, C A final eleventh attempt drop out, इसलिए नहीं पता। बोला अच्छा <clears throat> अब समझ आया कि जब भी हम सीए में रुक जाते थे तब आप डांटते क्यों नहीं थे <laughs> क्योंकि कभी आपकी ये न्यूज़ हमें पता पड़े। खैर, तो कंडीशन क्या क्या है? सबसे पहली कंडीशन है कि आप मेंबर हो। आपको deemed to be in practice तब माना जाएगा जब आप पैसों के लिए स्वयं खुद से या किसी और सीए या दूसरे स्पेसिफाइड व्यक्तियों के साथ पार्टनरशिप करके कंपनी फॉर्म में प्रैक्टिस करने की परमिशन नहीं होती। स्पेसिफाइड सर्विसेज देते हो। कौन सी स्पेसिफाइड सर्विसेज हैं ब्रीफ में देख लो। Accountancy, offers to perform or perform services of auditing, verification of financial transaction, books of accounts, records, preparation, verification, certification of financial accounting statement, holds himself out to public as an accountant, renders professional service or assistance in matter of principle or detail relating to accounting procedure, recording, presentation or certification of financial fact, or render other services which in the opinion of council are rendered or may be rendered by C A in practice, जिसे notified services कहते हैं। Do not remember, याद करने की ज़रूरत नहीं, आज तक कभी नहीं पूछा है। आपको सिर्फ इसमें ब्रॉडली ये देखना है कि accounting, auditing, verification, financial data या स्पेसिफाइड सर्विसेज जो काउंसिल नोटिफाई करता है, इस पूरे में सिर्फ नोटिफाइड सर्विसेज इंपॉर्टेंट। क्वेश्चन इस पे आते हैं, इंडिविजुअल सर्विस। तो इनमें से अगर आप कोई भी सेवाएं देते हो या देने का ऑफर करते हो तो आप deemed to be in practice. और अपन आगे बढ़ेंगे कि अगर एक member deemed to be in practice है तो उसको पहले सी ओ पी लेना है, प्लस उसके ऊपर सी इन प्रैक्टिस के सारे नियम लगेंगे।
तो सवाल ये हुआ कि अगर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट इनमें से कोई भी सेवाएं देने का प्रस्ताव भी देगा, तो जैसे ही आपने क्या किया, आपने एडवर्टाइज कर दिया कि भैया मैं सीए की दुकान खोल रहा हूँ, आप डीम इन प्रैक्टिस, और deem to be in practice से आप पे सारे सीए इन प्रैक्टिस के नियम लगे, इंक्लूडिंग आप एडवर्टाइजमेंट खुलेआम नहीं कर सकते। ऐसा नहीं एडवर्टाइजमेंट अलाउड नहीं है, हर तरह से अलाउड नहीं है, रिस्ट्रिक्टेड फॉर्म में अलाउड है, तो आपको गिल्टी मान लिया जाएगा। आप ये नहीं बोल पाओगे मैं सीए इन प्रैक्टिस नहीं हूँ, इंस्टीट्यूट बोलेगा आप deem to be in practice हो, तो आप पे सारे नियम। अब इसमें कुछ अच्छे सवाल आते हैं। पहला, क्या एक चार्टर्ड अकाउंटेंट इन प्रैक्टिस एक सीए जो प्रैक्टिस में नहीं है उसके साथ पार्टनरशिप कर सकता है? कर ही नहीं सकता। अगर सीए को प्रैक्टिस करना है तो खुद करे या पार्टनरशिप, और पार्टनरशिप होगी तो दो या दो से ज़्यादा सीए इन प्रैक्टिस या अदर प्रोफेशनल्स कुछ है उनके साथ ही होगी। नॉन प्रैक्टिसिंग सीए के साथ एक प्रैक्टिसिंग सीए की पार्टनरशिप नहीं हो सकती, मना कर दिया, क्योंकि डेफिनेशन में लिखा है deemed to be in practice में पार्टनरशिप सिर्फ सीए इन प्रैक्टिस के साथ होगी। अपन आगे के क्लॉज में भी पढ़ेंगे, आगे और आएगा ये। चलिए, will a member providing accounting related service for consideration, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, be deemed to be in practice? बहुत बढ़िया क्वेश्चन। एक मेंबर है जो अकाउंटिंग की सेवाएं दे रहा है, डीमिंग सर्विसेज में अकाउंटेंसी की सर्विसेज आती है, ऑडिटिंग आता है, बुक कीपिंग आती है, अपने आप को अकाउंटेंट बताना आता है, कोई भी अकाउंटिंग प्रोसीजर से रिलेटेड सर्विस, प्रोफेशनल सर्विस या असिस्टेंस देना आता है, data recording, presentation, financial fact data को प्रिपेयर करना, प्रेजेंट करना, रिपोर्ट बनाना, प्रेजेंट करना, ये सब आता है। तो सवाल इतना अच्छा पूछा कि एक मेंबर है जो अकाउंटिंग रिलेटेड सेवाएं दे रहा है, नॉर्मल अकाउंटिंग करने की, पैसों के लिए दे रहा है, कुछ नहीं लिखा है तो आप मानो इंडिविजुअल कैपेसिटी में दे रहे हैं, क्या ये deemed to be in practice होगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, जवाब दो ना यार, आप लोग क्या कर रहे हो? The answer is yes. क्या अकाउंटेंसी की सर्विस तो सर कोई भी दे सकता है। आप देखो दोस्तों, आप आपके मन से मत दो ना आंसर, जो लिखा है उससे दो। नंबर वन, क्या आप मेंबर हैं इंस्टीट्यूट के? हाँ हैं। क्या आप इंडिविजुअली या पार्टनरशिप में सेवाएं दे रहे हो? हाँ दे रहे हो। क्या पैसे के लिए दे रहे हो? हाँ पैसे के लिए दे रहे हो। क्या स्पेसिफाइड सर्विसेज में से कुछ दे रहे हो? हाँ दे रहे हो। तो आप deemed to be in practice हो, खत्म।
पर ये अजीब नहीं हो रहा है? क्यों? क्योंकि सर अकाउंटिंग की सेवाएं तो कोई भी दे सकता है। इंस्टीट्यूट ने ऐसा गजब नियम बनाया है बेटा, ऐसा शिकंजा कसा है कि अगर तुम एक बार मेंबर बन गए फिर तुम ऐसी सेवाएं भी दे रहे हो जो कि एक आम आदमी भी दे सकता है, नॉन सीए भी दे सकता है। अगर वो सर्विस तुम दोगे फॉर कंसिडरेशन इंडिविजुअली और पार्टनरशिप, तो तुम्हें deemed to be in practice माना जाएगा। यानी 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 एक सीए को deemed to be in practice मानने के लिए कहीं भी ऐसा नियम नहीं है कि वो कोई ऐसा कार्य करे जो सीए के लिए एक्सक्लूसिवली रिजर्व्ड है, ऐसा कोई नियम नहीं। बहुत ध्यान से समझ लो बेटा, आपको सिर्फ क्या समझना है, <clears throat> C A deemed to be in practice का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, सिर्फ समझाने के लिए लिख रहा हूं, लिखने की कोई जरूरत नहीं है आपको, एकदम क्लियर है फंडामेंटल। वो ये है, if a C A for consideration individually or in partnership with specified people renders specified services, even if these services may be rendered or may be usually or let's say legally rendered by a non-C A as well, is deemed to be in practice. तो ये दिमाग से तुम्हारे हटा देना कि आप deemed to be in practice तभी मिलोगे, मानोगे जब आप टैक्स AUDIT, कंपनी AUDIT या कोई ऐसे काम करोगे जो exclusively reserve for chartered accountant. नहीं, लॉजिक इंस्टीट्यूट का ये है कि भाई एक चार्टर्ड अकाउंटेंट जब बोलता है कि मैं अकाउंटिंग करूंगा तो लोग उससे एक एक्सपेक्टेशन, एक क्लास की एक्सपेक्टेशन रखते हैं। सीए क्या है भैया, जब सरकार कहती है कि ये हमारी स्कीम है तो आदमी को क्या होता है, एक एक्सपेक्टेशन होती है कि यार ये वेलफेयर स्कीम होगी, हमारी स्कीम है, पैसा बनाने के लिए नहीं होगी, वोट कमाने के लिए हो सकती।
तो ऐसे ही जब एक सीए बोलता है तो उसके साथ उसकी एक क्रेडिबिलिटी जुड़ी हुई है। तो इंस्टीट्यूट चाहता है कि ऐसी सेवाएं देने वाले सारे लोगों को हम क्या करें, रेगुलेट करें, ताकि उनकी सेवाओं में हम वो क्वालिटी ला सके, ना कि सिर्फ उन सेवाओं में क्वालिटी चाहिए जो exclusively reserved for chartered accountant है। ये लॉजिक पहली चीज। दूसरी चीज, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, वेरी नाइस। तो आंसर क्या होगा इस केस में? Yes, deemed to be in practice. Yes. Next, एक सीए अकाउंटिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है बेटा कंपनी का डायरेक्टर बन के पैसों के लिए, क्या उसे deemed to be in practice माना जाएगा? जल्दी बताओ। क्या पैसा पैसा करती है, क्या पैसे पे तुम मरती है? बात पैसे की नहीं, बात यहाँ पे क्वेश्चन पैसे का नहीं है, पोजीशन का है। मैं कंपनी का डायरेक्टर बन के ये सारी सेवाएं दे रहा हूँ, क्या मुझे deemed to be in practice माना जाएगा? The answer is yes. क्यों माना जाएगा deemed to be in practice? The answer is yes. क्यों माना जाएगा deemed to be in practice? क्योंकि मैं individually in the capacity of, नहीं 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 मैं इंडिविजुअली क्या दे रहा हूँ? क्यों सर एज अ डायरेक्टर दे रहा हूँ ना, तो भैया एज अ डायरेक्टर का मतलब मैं कंपनी की कैपेसिटी में दे रहा हूँ। हाँ सही है, और पार्टनरशिप है ही नहीं है। हाँ सही है, तो आंसर नो होगा। सर एक बार आप कंफर्म कर लो क्या होगा। सुनो बेटा, अगर आप किसी कंपनी में डायरेक्टर बन के अकाउंटिंग या ऐसी सेवाएं देने की बात करते हो तो आप deemed to be in practice नहीं, क्योंकि आप उसे इंडिविजुअली या पार्टनरशिप की कैपेसिटी में नहीं दे रहे हो, आप उसे as an employee of the company की कैपेसिटी में दे रहे हो। The answer is no. तो सर ऐसे तो बहुत बढ़िया तरीका मिल गया हमें, क्या तरीका मिल गया बताओ? सर अपन कंपनी बनाएंगे, उसमें मस्त एडवर्टाइज करेंगे, बताएंगे सीए वाली सारी सर्विसेज दे रहे हैं और वहाँ पे डायरेक्टर बन के वो सारी सर्विसेज देंगे। हम कोड ऑफ एथिक्स में deemed to be in practice नहीं है, खुलेआम काम करेंगे और लोगों को बता भी पाएंगे भैया डायरेक्टर सीए सीए वाली सेवाएं मिलेंगी और कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। बिल्कुल सही बात है। ये तो हमने बढ़िया गली निकाल ली। तो ये जो गली थी, इस गली को आईसीएआई ने कैसे एकदम यूजलेस कर दिया, पॉइंटलेस कर दिया। आईसीएआई ने बोला चलो ठीक है, तुम कंपनी में डायरेक्टर बन के सेवाएं दोगे चलेगा। आईसीएआई ने एक सेक्शन बनाया पच्चीस, जिसके अंतर्गत कह दिया कि कोई भी अटेस्टेशन पावर कंपनी को नहीं दिए जाएंगे। क्या मतलब? कोई भी ऐसी जगह जहां पे आपको अपने स्टैट्यूटरी राइट यूज के अटेस्ट करना है, अटेस्टेशन करना है, मतलब जैसे आपको साइन करना है, let's say for example tax audit पे कंपनीज एक्ट के अंतर्गत AUDIT हो रहा है, उसके अंतर्गत let's say SEBI के अंतर्गत स्टॉक ब्रोकर्स के आपको AUDIT करके सेबी को रिपोर्ट देना होती है, बैंक्स के AUDIT होते हैं, एन बी एफ सी के AUDIT होते हैं, जो लॉ में रिक्वायरमेंट है कि भैया ये एक सीए कर सकता है। ऐसा कोई भी काम करने के लिए ये ज़रूरी है कि आप वहाँ पर एज एन इंडिविजुअल या एज अ पार्टनर उस पर्टिकुलर AUDIT को लेके उस पर साइन करो। अगर आप किसी कंपनी के नाम से कोई AUDIT लेना चाहोगे तो आईसीएआई की तरफ से रिस्ट्रिक्शन है, अलाउड नहीं। हालांकि कंपनीज एक्ट में भी लिखा हुआ है body corporate can not be your auditor, I C A I ने भी मना कर दिया। तो पता है अगर तुमने कंपनी बनाई और तुम डायरेक्टर बने और तुमने ये सारी सेवाएं दी तो तुम सिर्फ वो सेवाएं दे पाओगे जो एक आम आदमी भी दे सकता है। सीए एक्सक्लूसिव एक भी सर्विस तुम वहां से नहीं दे पाओगे। तो तुम बोलोगे सीए बन के फायदा ही क्या हुआ, बस एक नाम हो गया कि भैया डायरेक्टर सेवाएं दे रहा और कोई फायदा नहीं है, बस। तो इतना सा फायदा है वो करने का, गली पतली कर दी आईसीएआई। पर यह फैक्ट है कि अगर तुम डायरेक्टर बन के ये सेवाएं दोगे तो तुम deemed to be in practice नहीं माने जाओ। इसमें कॉर्पोरेट फॉर्म ऑफ प्रैक्टिस का भी डिस्कशन है, वो आगे करेंगे। तो प्रैक्टिस करने के क्या क्या अवेलेबल मोड्स हैं सर, अब तो ये बताइए। तो दोस्तों अवेलेबल मोड्स फॉर प्रैक्टिस में आप एज एन इंडिविजुअल प्रैक्टिस कर सकते हो, आप as a sole proprietorship firm practice कर सकते हो, और आप एज अ पार्टनरशिप प्रैक्टिस। तो पार्टनरशिप फर्म और इंडिविजुअल तो समझ में आया, नई चीज़ एक है sole proprietorship firm. I C A I allow करता है कि अगर आप इंडिविजुअली भी अपनी नाम से प्रैक्टिस करने की बजाय एक एंटिटी का नाम यूज करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। जैसे कहीं नहीं होते प्रोप्राइटरशिप फर्म होती है, भैया आपकी कंपनी थी, किराने की दुकान थी, आपने किराने की दुकान का नाम रख दिया बालाजी एंटरप्राइज, तो प्रोप्राइटरशिप फर्म है तो नाम हो गया, तो ये नाम चलते रहेगा भैया, कल दिन आप प्रोप्राइटर रहे नहीं रहे फर्म चलती रहेगी। तो ऐसे ही आपको भी बोल दिया कि आप अपने नाम से नहीं करके एक फर्म का नाम रख दो। फर्म के नाम से फ़ायदा क्या है, कभी आपकी जगह आप इसमें किसी को पार्टनर ऐड करना चाहो तो फिर आपको नाम बदलने की ज़रूरत नहीं है, वो चलते रहे। तो ये क्या हो गया दोस्तों, तीन तरह के हो गए, या तो आप अपने नाम से कर लो या अपनी नाम की फर्म बना लो, जैसे कपिल जैन एंड कंपनी, या let's say for example Sahil Jain and associates, या let's say example Priyanka Chaudhary या प्रियंका एंड चौधरी, ऐसे जो भी आप फर्म के नाम बना लो, उस नाम से प्रैक्टिस कर लो, अपने नाम से कर लो, या फिर पार्टनरशिप फर्म बना के फर्म का नाम। ये सब कैसे रजिस्टर होती है वो सब आगे देखिए। किसी ने बोला सर ई वाई की तो कंपनी भी है, मैनेजमेंट कंसल्टेंसी कंपनी भी है, हाँ तो बनाओ ना, क्या दिक्कत, प्रॉब्लम थोड़ी ना। पर जो सी इन प्रैक्टिस होंगे वो सी ए फर्म में पार्टनर, वो वहाँ पे डायरेक्टर नहीं होंगे। हालांकि उसके ऊपर भी एक एक्सेप्शन है, वो सब अपन आगे बढ़े। कभी धीरे धीरे पढ़ते खुलेगी, अभी तो पार्टी शुरू हुई है।
पर यह तय है दोस्तों कि ई वाई जो कंपनी है वो कोई AUDIT रिपोर्ट पे कभी साइन नहीं। आप देखना अर्नस्ट एंड यंग की कोई भी AUDIT रिपोर्ट उठा लेना, उसमें साइन या तो ई वाई एल एल पी करेगी क्योंकि पार्टनरशिप में एल एल पी अलाउड है, या फिर इंडिया में उन्होंने एक एसोसिएशन कर रखा है S R Batliboi and company से, तो एस आर बी सारी उनकी क्या करता है, AUDIT रिपोर्ट साइन करता है ई वाई की। ऐसे ही के पी एम जी की B S R and company सारी AUDIT रिपोर्ट साइन करती है। प्राइस वाटर हाउस और डेलॉइट ने इंडिया में सी ए फर्म रजिस्टर कर रखी है, पार्टनरशिप फर्म, तो वो उनके नाम से साइन करते हैं। प्राइस वाटर हाउस की फर्म का नाम है Price Waterhouse and company, Deloitte की फर्म का नाम है डेलॉइट हैस्किंस एंड सेल्स, तो वो उस नाम से साइन करते हैं। पर के पी एम जी और बी एस आर ने क्या कर रखा है, इंडिया की किसी सी ए फर्म के साथ टाइप कर रखा है, वो उनके बिहाफ पे साइन करती है। वो कैसे होता है वो सब आगे की बात है। चलो अब ये जो पूरा डिस्कशन किया है इससे तुम्हें क्या समझ में आ गया कि deemed to be in practice किसे माना जाए। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये सब में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है नोटिफाइड सर्विस। कौन कौन सी सेवाएं देने से आपको deemed to be in practice माना जाए। तो आई सी ए आई ने दो सेवाएं नोटिफाई करी है। एक को नाम दिया गया मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज, दूसरे को दिया गया अदर नोटिफाइड सर्विसेज। ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अपन बोलते हैं मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विस। ऐसा कहा गया है कि अगर आप मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज में से कोई सर्विसेज प्रोवाइड करते हो इंडिविजुअली या पार्टनरशिप में for a consideration of deemed to be in practice, भले ही ये सर्विस कोई भी नॉन चार्टर्ड अकाउंटेंट भी दे सकता है, पर अगर एक सी ए देगा तो उससे लोगों की उम्मीद जागेगी, इस कारण से माना जाएगा। इस कारण से माना जाएगा क्या कि आप deemed to be in practice हो, क्योंकि आपका नाम जुड़ गया ना और आप इंडिविजुअल कैपेसिटी में दे रहे हो, यानी आपके पास वो पावर भी है कि आप दूसरे भी काम कर सकते हो, कौन से, जो सिर्फ सी ए कर सकते हैं। तो अगर आपको वो काम करने की इच्छा है तो फिर आपके सारे कामों के ऊपर इंस्टीट्यूट क्या करेगा, बंदिशें लगाएगा। आप इनमें से कुछ भी करो, आप deemed to be in practice, खत्म। तो मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सेवाओं में क्या क्या आ गया? आप financial management related, cost management related, organisation, business management, system management. इस पूरे में ध्यान रखना इंपॉर्टेंट दो चीज़ें होती है। एक तो जो जो मैनेजमेंट सर्विसेज में स्पेसिफिक एक्सक्लूजन्स हैं और जो जो मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज की अलग से डेफिनेशन दी गई। एग्जाम में क्वेश्चन इन दो चीज़ों पे ही आते हैं। देखो दोस्तों, रेगुलर बैच में क्या होता है, अपन पूरा पढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट मार्क करते हैं। फास्ट ट्रैक में थोड़ी अप्रोच क्या होगी, हर चीज़ में जो इंपॉर्टेंट है मैं सीधे उस पर आपको फोकस करवाऊँ, पहले ही बता दूंगा, पढ़ेंगे पूरा पर फोकस उस पर रहेगा। तो आपको भी पता है क्यों, क्योंकि इतना बड़ा सिलेबस है, सारा नहीं पढ़ा जा सकता। फास्टर का अप्रोच कितना एकदम टारगेटेड है।
तो सिस्टम मैनेजमेंट की आपको डिस्क्रिप्शन दिया था, आपको देखना पड़ेगा। सिस्टम मैनेजमेंट यानी सिस्टम का एनालिसिस डिज़ाइन करना, कंप्यूटर रिलेटेड सर्विसेज जैसे कि selection of hardware, development of software in all areas of service which can otherwise be rendered by chartered accountant in practice, and also to carry out professional services relating to electronic data processing. कभी तुमको ऐसा सवाल आ जाए कि एक चार्टेड अकाउंटेंट है, एक कंपनी है जो अपने यहाँ पे पूरा I T infrastructure बना रही है और उसको बोला है कि तुम हमें हेल्प करो ये डिसाइड करने में कि हमें कौन सा कंप्यूटर खरीदना चाहिए, सॉफ्टवेयर खरीदना चाहिए, नेटवर्क यूज़ करना चाहिए, फायरवॉल बनाना चाहिए, और सीए ने ऐसी सर्विसेज दे दी, पर उसका कहना है कि मैं ये सेवाएं दे सकता हूँ भले ही मैं मेंबर इन प्रैक्टिस नहीं हूँ। क्यों? क्योंकि ये सीए रिलेटेड सर्विस नहीं है। तो आपको बोलना पड़ेगा सीए तू गलत है, क्योंकि आईसीएआई ने नोटिफाई किया है कि अगर तू पैसे के लिए इंडिविजुअल या पार्टनरशिप की कैपेसिटी में नोटिफाइड सर्विस देगा तो deemed to be in practice. Notified service में मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विस नोटिफाइड है, जिसमें सिस्टम डिजाइन और इंप्लीमेंटेशन सर्विस नोटिफाइड है, जिसमें सिलेक्शन ऑफ हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर नोटिफाइड है। इस कारण से तो deemed to be in practice ऐसे लिखना पड़ेगा। इसलिए मैंने बोला जहां जहां डिस्क्रिप्शन दिया ना वो इंपॉर्टेंट है। इंस्टीट्यूट इतना बदमाश है, वो इसमें से एक पर्टिकुलर चीज उठा के उस पर क्वेश्चन पूछता है। और दोस्तों यही बदमाशी के कारण चार्टेड अकाउंटेंट की आज वखत है, क्योंकि जो आई फॉर डिटेल हमारी होती है ना दोस्तों, वो बहुत ही कम प्रोफेशनल्स की होती है। जिस बारीकी से हम चीज़ों को देते हैं, गहराई में उतरते हैं, उसका कारण हमारा ये करिकुलम है। इसके फायदे भी है। आइए, investment advice but not portfolio management, बहुत इंपॉर्टेंट। क्या ये जो मना किया है, दोनों में क्या फर्क होता है? पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में अपन फंड्स इन्वेस्ट करते हैं ऑफ क्लाइंट, एडवाइस में हम सिर्फ एडवाइस देते हैं क्लाइंट को ही इन्वेस्ट। इस कारण से ये कंसल्टेंट रोल है, कंसल्टेंसी दे रहे हैं, पर ये अपने आप में फंड मैनेजर का रोल है। हम किसी के फंड मैनेजर नहीं हो सकते, हम उसको सिर्फ एडवाइस दे सकते हैं। तो अपने पास एक क्लाइंट आया, उसने बोला अरे यार ये साहब बताओ ना पैसे का इन्वेस्ट करो। बड़ा आदमी है, पहले बहुत छोटा था, मुझे याद है जब पहली बार आया था तो उसने बोला सर बताओ इन्वेस्ट क्या करूँ पैसे। हम बोला आपने क्या सोचा है? उन्होंने बोला यार मैं सोच रहा हूँ ट्वेंटी परसेंट एफ डी कर दूँ, thirty percent R B I bonds में डाल दूँ और फिफ्टी परसेंट इक्विटी में डाल दूँ। इक्विटी में भी मैंने सोचा है आधा स्मॉल कैप आधा ब्लू चिप। मैंने बोला फंड कितना है? उसने बोला एक लाख। मैंने बोला एक लाख के फंड में इतना सोच रहे हो? उन्होंने बोला जब पैसा कम है तब सोच लो, तो जब बढ़ता है तब आसानी होती है। मैंने बोला यार भाई की सोच है। बोला चलो, आज वही जिसका पहले हम एक लाख का फंड मैनेज करते थे, आज उसकी सौ करोड़ की फंड हमसे मैनेज कर।
तो वो आया, उसने पूछा कहाँ इन्वेस्ट करूँ, मैंने उसको एडवाइस दे दी और वो बाकायदा हमको इसकी क्या करता है, मंथली फीस या जितना पैसा इन्वेस्ट करता है उसकी परसेंट फीस देता है। एक चीज़ समझो दोस्तों, जब तक तुम एडवाइस देने के उससे पैसे ले रहे हो ये चलेगा। जहां उसने तुम्हें पैसे दे दिए और तुमने बोला मैं आपके बिहाफ पे इन्वेस्ट करूंगा आपसे पूछ के या पावर अटॉर्नी लेके, प्रोहिबिटेड। आई सी आई ने, कोई बोल रहा है लैग हो रहा है, सबके लिए हो रहा है क्या, एक बार बताइए। आई सी आई ने दोस्तों साफ साफ बोल रखा है किसी भी अवस्था में आप फंड मैनेज नहीं कर सकते किसी का भी, यानी आप पैसे लेके फंड मैनेज करने का काम नहीं करोगे, आप एक कंसल्टेंट हो, कंसल्टेंट की तरह काम करोगे। तो एडवाइस देना अलाउड है, मैनेज करना अलाउड नहीं है। इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है सर, जो मना किया है वो एग्जाम में वो ज़्यादा पूछते। Next, management operational audits, inventory management और एच आर मैनेजमेंट, इसका भी डिस्क्रिप्शन दिया है तो इंपॉर्टेंट। ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर और बिहेवियर देखना, ह्यूमन रिसोर्स का डेवलपमेंट इंक्लूडिंग ट्रेनिंग प्रोग्राम्स करना, वर्क स्टडी करना, लोग कैसे काम करते हैं, कैसे बेहतर किया जा सकता है, job description evaluation, workload evaluation. इसके अंतर्गत ध्यान रखना दोस्तों, डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स में, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में, it also includes recruitment assistance and search. Employee को रिक्रूट करना है तो ऑनबोर्डिंग करना, प्लेसमेंट कंसल्टेंसी देना, ये सब भी इसका पार्ट है, अलाउड है। कपिल लैग नहीं हो रहा है दूसरों के लिए तो आप एक बार आपके लेवल पे चेक करो। देखो सी ए बना दिया भाई तो नखरे शुरू हो गए इनके लैपटॉप, कंप्यूटर के, इंटरनेट के। खैर, वैल्यूएशन ऑफ शेयर बिजनेस कर सकते हो आप, मार्केट रिसर्च भी कर सकते हो आप, equity research, other management decision making, adviser to consultant to an issue, registrar to an issue, सब बन सकते हो, परंतु बेटा मर्चेंट बैंकिंग नहीं कर पाओगे। एक्सक्यूज मी, मर्चेंट बैंकिंग नहीं कर पाओ। What is merchant banker? Merchant banking which involves underwriting, ये प्रोहिबिटेड है। आपको मैंने ओपन पी डी एफ इस चैप्टर की शेयर की, आप चाहो तो प्रिंट निकाल लेना जब तक किताबें आ रही है तब तक। एनोटेशन वाली पी डी एफ भी इस चैप्टर की शेयर कर दूँ। तो अगर एग्जाम में सिंपल आता है क्वेश्चन, क्या सीए मर्चेंट बैंकर बन सकता है, can C A be a merchant banker, तो आप आंसर लिख देना नो। पर एग्जाम में क्वेश्चन आता है C A is merchant banker category four where he is only an advisor to an issue and is not an underwriter, तो आपका आंसर होगा चलेगा। फिर ऑब्वियसली बात है, मैं सी एन प्रैक्टिस की बात कर रहा हूँ। मर्चेंट बैंकिंग का मतलब क्या होता है? जब आप पब्लिक इशू लेके आते हो या आपको कोई इन्वेस्टमेंट चाहिए तो ये बंदा आपको पैसे दिलवाता है। तो ये बोलता है पब्लिक इशू ला रहे हो, चिंता मत करो, मैं सब मैनेज करूंगा, कहाँ एडवर्टाइज कराना है, बैंक से कैसे कोऑर्डिनेट करना है, पब्लिसिटी कैसे करनी है, मेरी गारंटी आपका मिनिमम सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा। ये आपके शेयर बेचने का काम करेगा। या आपने बोला यार मुझे ना पब्लिक इशू नहीं लाना है, प्राइवेट इन्वेस्टर्स से चाहिए, आप उसमें मदद करोगे? वो मर्चेंट बैंकर बोलता है चिंता मत करो, I will get you good investors. ये पिच करेगा अलग अलग जगह आके और आपको फंड दिलवाएगा। सेल्स का काम है। तो मर्चेंट बैंकिंग का बेसिक नेचर ही सेल्स होता है, कमिटमेंट कि आपको पैसा दिलवाऊंगा मैं, इसलिए ये काम सीए पे शोभा नहीं देता, मना करें। ऐसे नहीं, अलग बिजनेस है, आप प्रैक्टिस में हो तो फिर ये सब मत करो। हाँ प्रैक्टिस में नहीं हो ये करना है करो, कोई दिक्कत नहीं। तो मर्चेंट बैंकिंग अलाउड है या नहीं है? तो अगर क्वेश्चन बोले सिर्फ मर्चेंट बैंकिंग तो बोल देना नहीं। क्यों? क्योंकि मर्चेंट बैंकर का बेसिक रोल ही अंडरराइटिंग का होता है। पर स्पेसिफिक बोले अंडरराइटिंग नहीं कर रहा हूँ और मर्चेंट बैंकिंग कर रहा हूँ, सिर्फ कंसल्टेशन दे रहा हूँ तो चलेगा। तो पहले होता था सेबी में चार कैटेगरी के मर्चेंट बैंकर होते थे। कैटेगरी फोर के पास अंडरराइटिंग लाइसेंस नहीं होता था, वो सिर्फ कंसल्टेंट टू एन इशू होता था, वो आप कर सकते। थ्री टू वन में अंडरराइटिंग भी होती थी, प्लस एक लेवल पे आप मार्केटिंग करते थे, एक लेवल पे आप मार्केटिंग, रजिस्ट्रार, कंसल्टेंट सब कुछ बनते थे। तो जितना बड़ा लेवल उतनी ज़्यादा सेवाएं आप दे सकते हो। तो अंडरराइटिंग जैसी इन्वॉल्व हो गई प्रोहिबिटेड हो गई। तो रिसर्च वगैरह आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। Quality audit, environment audit, energy audit करना, बैंकिंग सेक्टर में रिकवरी कंसल्टेंट बनना, ध्यान रखना कंसल्टेंट बोला है, आप रिकवरी एजेंट मत बन जाना। एजेंट मतलब कि आप वसूली करने मत चले जाना। आपने दस इस तरह के क्या रख लिए, एकदम ऐसे आर्टिकल रख लिए छः छः फुट के, टॉल डार्क हैंडसम, और आपने वसूली का काम ले लिया, बढ़िया ऐसे पीतल की माला पहना दी है दस दस तोले की सबको, और सब वसूली पे जा रहे हैं। एन बी एफ सी ने हमें काम दिया है, जहाँ जहाँ से लोन रिकवर नहीं हो रहे वो रिकवर करवा रहे हैं। ऐसे काम नहीं करना। कंसल्टेंट अलग होता है। कंसल्टेंट क्या होता है? आर बी आई के साथ रजिस्टर्ड कंसल्टेंट होते हैं। आर बी आई का कंसेप्ट है बैंक अपने अंदर कंसल्टेंट रजिस्टर कर सकती है रिकवरी के लिए। ये कंसल्टेंट का बेसिक रोल क्या होता है, आपके एन पी ए हो गए या कहीं से रिकवरी करना है तो वो उनसे जाके एक तरह से निगोशिएशन करके दोनों पार्टीज को मिलवा के क्या करेगा, सेटल करवाएगा। <clears throat> इसे बोलते हैं कंसल्टेंट। आप रिकवरी कंसल्टेंट बन सकते हो इसमें।
Insurance financial advisory services, brokerage नहीं दे सकते, तो आपको क्लाइंट को पता करना है इंश्योरेंस कौन से प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करो, ठीक है, पर ऐसा नहीं तुम एजेंट बन गए और पॉलिसी बेच रहे हो उसका कमीशन मिल रहा है, तो इंश्योरेंस कंपनी से कोई कमीशन नहीं आना चाहिए। Adviser consultant to an issue, इसमें आप ये सारे काम कर सकते हो। प्रोस्पेक्टस बनाना, लिस्टिंग अग्रीमेंट में एप्लीकेशन लगाना, सेबी की फॉर्मेलिटी पूरी करना, आर ओ सी की फॉर्मेलिटी पूरी करना, पब्लिसिटी का बजट डिसाइड करके डिसाइड करना कहाँ कहाँ पे पब्लिसिटी करेंगे, अंडरराइटर अपॉइंट करना, उनके साथ अग्रीमेंट करना, और खुद अंडरराइटिंग नहीं करना। Registrar to an issue, printer, advertising agency, यानी सारे वेंडर्स को इकट्ठा भेला करना। पोस्ट इशू के बाद कैसे लिस्टिंग होगी, सर्टिफिकेट कैसे डिस्पैच होंगे, रिफंड कैसे होगा, ये सब कर सकते हो। पर आपको फिर से दोबारा बता दें कि किसी भी तरह की ब्रोकिंग, अंडरराइटिंग या पोर्टफोलियो मैनेजमेंट अलाउड नहीं है। पैसे दिलवाने वाले काम आपको नहीं करना। ओनली अंडरराइटिंग सर्विस अलाउड ही नहीं, सवाल ही नहीं उठता। आप इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल बन सकते हो और रजिस्टर्ड वैल्यूअर बन सकते हो कंपनीज एक्ट के अंतर्गत। कोई भी एडमिन सेवाएं अगर आपको देना है, ये ब्लू में जो दिया गया है ना, ये पिछले दो साल में ऐड हुआ है, तो रिलेटिवली थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए ब्लू में। और कैसी एडमिन सेवाएं, जी एस टी के रिटर्न फाइल करना, टी डी एस के रिटर्न फाइल करना, बुक कीपिंग करना, इस तरह की सेवाएं, वर्ड प्रोसेसिंग, एडमिन का काम, फॉर्म फाइल करना, कई हो क्या होता है ना आपके डेटा कंप्यूटराइज करना, ये सब काम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ये सब मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज है दोस्तों। <clears throat> आप एक चीज़ अच्छे से समझ जाओ, मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज का मतलब क्या है। M C S means two things. A C A in practice can render such services. A C A rendering such services will be deemed to be in practice, hence need to have a C O P in advance. इसके दोनों मतलब है, समझने के लिए लिखा है। किसी ने बोला नटशेल में सेल्स नहीं करना, बोल सकते हो आप, लिख नहीं सकते एग्जैक्ट, समझ गए।
अगर आप मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज दोगे आप deemed to be in practice मान लिए जाओगे, भले ही ये कोई नॉन सीए भी दे सकता है। सिमिलरली अगर आप एक सीए इन सर्विस हो तो ये सारी सेवाएं देने में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, क्योंकि अपन आगे पढ़ेंगे दोस्तों एक चार्टर्ड अकाउंटेंट इन सर्विस के ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस होते हैं। एक सीए इन सर्विस हर तरह के धंधे नहीं कर सकता। आईसीएआई बोलता है कि अगर तो प्रैक्टिस में होता तो फिर प्रैक्टिस ही करो, दूसरा कोई भी काम करता है तो हमसे परमिशन लेना पड़ेगा। है एक सीए इन सर्विस सॉरी एक सीए इन प्रैक्टिस है, उसको जॉब करना है तो आईसीएआई को पहले बताना पड़ता है, उससे पूछना पड़ता है भैया जॉब कर लूँ, आईसीएआई परमिट करेगा तो ही करेंगे, नहीं तो आईसीएआई बोल देगा प्रैक्टिस सीओपी छोड़ दो और सिर्फ जॉब करो, हमें नहीं कराना। कि आईसीएआई बोल देगा चलो ठीक है पार्ट टाइम प्रैक्टिस कर लो, पार्ट टाइम जॉब, पर उससे परमिशन लेना पड़ती है। पर मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सेवाएं ऐसी सेवाएं मानी गई है जिनमें कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। माना जाता है कि आप ये सेवाएं दे ही सकते हो अगर आप कौन हो। तो एक सीएन प्रैक्टिस ये सेवाएं दे सकता है, इसका एक मतलब ये है, और इसका दूसरा मतलब ये भी है कि अगर तुम सीए हो और इनमें से कोई भी सर्विसेज दोगे तो मान लिया जाएगा क्या कि तुम सीए इन प्रैक्टिस हो, deemed to be in practice. तो एग्जाम में क्वेश्चन दोनों तरह के आ सकते हैं। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रैक्टिस में है और वो इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी सर्विस देता है पर खुद फंड मैनेज नहीं करता है, बताइए क्या चलेगा? आप बोलोगे यो। और आपको क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है जो प्रैक्टिस में नहीं है लेकिन उसने बैंकिंग सेक्टर में रिकवरी कंसल्टेंट का काम शुरू किया है, क्या उसे deemed to be in practice माना जाएगा? तो आपको आंसर देना होगा हाँ, क्योंकि वो नोटिफाइड सर्विसेज का पार्ट है। ऐसा तो दोनों तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, दोनों तरह से आपको समझना है। ये मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज का डिस्कशन हुआ है, पहला पार्ट। नोटिफाइड सर्विसेज काउंसिल के द्वारा दो हैं, एक मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विस है और एक अदर नोटिफाइड सर्विस है। अब अपन उस पर आते हैं। आप देखो अभी तक कहीं पर भी टैक्स मैटर्स नहीं आए, तो अदर नोटिफाइड सर्विसेज के अंतर्गत कहा गया है कॉस्ट, टैक्स और फाइनेंशियल मैटर में अगर आप एडवाइजर या रिप्रेजेंटेटिव की कोई भी सेवाएं देते हो तो भी deemed to be in practice. Professional capacity, ना तो पर्सनल में ना एज एन एम्प्लॉय। पर्सनल मतलब बिना पैसे के, एम्प्लॉयमेंट यानी कि एज अ एम्प्लॉय यानी कि एम्प्लॉयर के बिहाफ पे। तो प्रोफेशनल कैपेसिटी में अगर आप liquidator, trustee, executor, administrator, arbitrator, receiver, adviser, representative for costing, financial, taxation matter, ये इनफैक्ट इसको ऐसे पढ़ना चाहिए।
रिसीवर, एडवाइजर और रिप्रेजेंटेटिव फॉर कॉस्टिंग, फाइनेंशियल और टैक्सेशन में। तो पहले देखो, लिक्विडेटर कंपनी लिक्विडेशन वाले काम। अब आप गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हो, सेंट्रल गवर्नमेंट के, और वो काम कर रहे हो तो deemed to be in practice नहीं, क्योंकि इंडिविजुअल कैपेसिटी में नहीं है। ट्रस्टी अपॉइंट कर देते कई बार, कोई थर्ड पार्टी की डेथ हो गई, उसने अपनी प्रॉपर्टी में ट्रस्टी अपॉइंट कर दिया और बोला भैया तुम मैनेज करना इस प्रॉपर्टी को पब्लिक वेलफेयर में या पैसे कमाने के लिए। तो उसमें नॉर्मली सी एस टाइप के लोगों को भी इंडिपेंडेंस के कारण अपॉइंट कर देते हैं। एग्जीक्यूटर, किसी की इंस डेथ हो जाती है तो will execute करने का काम, कोई इंसॉल्वेंट हो जाता है तो उसकी लाइबिलिटी पे ऑफ करने के लिए आर्बिट्रेटर सॉरी एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट, उसकी ऑफिशियल रिसीवर अपॉइंट किए जाते हैं। <clears throat> Receiver उसे कहते हैं, रिसीवर मैंने ग्रीन में मार्क करना चाहिए, रिसीवर इंसॉल्वेंसी के केस में। किसी की प्रॉपर्टी के ऊपर <clears throat> administration as in protect करना है, भैया कोई फॉरेन चले गया तो एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट कर देना, आर्बिट्रेटर मांडवाली करवाना, तो लोगों के झगड़े हो गए सुलझाना, out of the court settlement. इन सब सेवाओं के लिए या फिर एडवाइजर और रिप्रेजेंटेटिव सर्विसेज आप दे रहे हो कॉस्टिंग, फाइनेंशियल, टैक्स मैटर, पैसों के लिए इंडिविजुअल पार्टनरशिप में, एम्प्लॉयमेंट में नहीं, तो deemed to be in practice. इसके अलावा आप <clears throat> central government, state government, court of law, legal authority के सेक्रेटरी बन रहे हो बिना एम्प्लॉयमेंट लिए, तो भी deemed to be in practice हो, इंपॉर्टेंट नहीं है, स्किप करो। और <clears throat> service with armed forces के दौरान भी आपको deemed to be in practice माना जाएगा। भाई एक समय होता था जहाँ पे क्या होता था, हर किसी को कंपलसरी होता था आर्मी में सर्व करना टाइम, तो उतने समय तक आप सी ओ पी होल्ड कर सकते थे और आपको deemed to be in practice continued माना जाता है। अब इसका रेलेवेंस नहीं है पर मॉड्यूल में दिया हुआ है तो दे दिया, पर छोड़ दो आप। अब आप अगर सी ए हो और साथ में सी ए के साथ साथ आपने सी एस भी कर लिया, सी ए की ये खूबी है कि सी ए के साथ साथ दूसरी बहुत सारी डिग्री आती रहती है और सी ए चलती रहता है। सी एस सी एम ए हो गए, सी ए हो गए। अब मैं कॉस्टिंग एडवाइजरी दे रहा हूँ तो समझ नहीं आ रहा है मुझे C S institute sorry C M A cost and management accountant का deemed to be in practice member होऊंगा, क्योंकि उसकी भी ऐसी डेफिनेशन होगी आई सी ए आई का। तो ये तीनों इंस्टीट्यूट ने आपस में एक अग्रीमेंट किया है कि अगर अगर किसी के पास तीनों की डिग्री है या एक से ज़्यादा डिग्री है, तो अगर वो किसी एक की सी ओ पी ले लेगा तो बाकी दोनों उसे deemed to be in practice नहीं मानेंगे अगर कोई ओवरलैपिंग एरियाज है। तो मैं सी ए बन गया, सी एम ए बन गया, पर मैंने सी एम ए की सी ओ पी ले ली और मैं कॉस्टिंग की एडवाइस दे रहा हूँ, तो टेक्निकली कॉस्टिंग की एडवाइस अगर मैं इंडिविजुअल कैपेसिटी में दूंगा और मैं चार्टेड अकाउंटेंट तो हूँ ही हूँ, मेंबर तो हूँ, तो मैं deemed to be in practice I C A I का जाऊँगा, तो आई सी ए आई मुझे नहीं मानेगा। आई सी ए आई बोलेगा कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आपने सी एम ए की सी ओ पी ले रखी है तो हम आपको यहाँ नहीं मानेंगे। ऑब्वियस सी बात है, फिर आप वही काम कर पाओगे जो सी एम ए की सी ओ पी में अलाउड है।
ये नहीं कर पाओ तो कंपनी AUDIT टैक्स AUDIT नहीं करोगे, कॉस्ट AUDIT करना। इसी तरह से कोई सीए ने अगर सीए की सीओपी ली है तो दूसरे इंस्टीट्यूट उसको अपने शिकंजे में नहीं कसेगा। क्या सर मैं ड्यूअल सीओपी ले सकता हूँ कि सीए और सीएस दोनों की ले ली? आईसीएआई को प्रॉब्लम नहीं है दोस्त। आईसीएआई बोलता है if you want to hold C O P of chartered accountancy and also C S, C M A और advocacy, we have no problem if the other institute has no problem. पर तीनों इंस्टीट्यूट अलाउ नहीं करते। तीनों इंस्टीट्यूट बोलते हैं अगर आपकी आईसीएआई की यही सीओपी है तो हम आपको प्रैक्टिसिंग सर्टिफिकेट नहीं देंगे यहाँ पे। तो अगर क्वेश्चन आए क्या ये ड्यूअल सीओपी अलाउड है, तो आप लिखोगे आईसीएआई ने परमिशन दी है कि एक C A in practice C O P hold करने के साथ साथ C M A, I C S I C S institute और बार काउंसिल एडवोकेट, इन तीनों में से किसी की भी सीओपी होल्ड कर सकता है अगर वो इंस्टीट्यूट परमिट करे, not other. ठीक है, ज्ञान की बातें कभी पूछते नहीं। इसके साथ ही तुम्हारा पूरा डिस्कशन किसका कंप्लीट हो जाता है, deemed to be in practice. इसके ऊपर क्वेश्चंस कैसे आते हैं, अब एक आध दो मैं आपको क्वेश्चंस बताऊंगा और उसको कैसे आंसर लिखना है। ये इसलिए ताकि आपकी अभी से अप्रोच डेवलप हो जाए एग्जाम में क्वेश्चंस किस तरह के <clears throat> possibly हो सकते हैं, उसको हैंडल कैसे करना है। देखिए डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस, बस उसके बाद conclude. Mister A, a practicing chartered accountant, agreed to select and recruit personnel, conduct training program for and behalf of client. Is that a professional misconduct? तो क्वेश्चन ने बोला है प्रैक्टिसिंग सीए और आप ये सेवाएं दे रहे हो। मैंने बोला दो तरह से क्वेश्चन आते हैं, प्रैक्टिसिंग सीए ये कर सकता है, आप बोलोगे हाँ अलाउड है। दूसरा आता है आप सीए हो, प्रैक्टिस में नहीं हो और आप ये कर रहे हो क्या deemed to be in practice हो, ये वो क्वेश्चन है। ऐसे प्रोफेशनल एथिक्स के सारे क्वेश्चंस के आंसर तीन पार्ट्स में देना। सबसे पहले प्रोविजन लिखना, आप लिखना as per section two sub section two, A member is deemed to be in practice if individually or in partnership with any other member in practice or specified professionals he renders any of the specified services. I C I has notified council is notified management consultancy services, which includes H R management services, which includes conduct of training program, development program, job search, recruitment consultancy, job description, work study, et cetera. In this case C A practice में है और वो यही काम कर रहा है जो कि नोटिफाइड सर्विसेज के अंतर्गत दिया गया है, तो इसमें कोई गलती नहीं है। तो ये प्रोफेशनल मिसकंडक्ट नहीं है। ये शब्द अभी अगली क्लास में आएगा, आप समझ जाओ। आइए, तो क्या बोला है नटशेल में देखिए। As per section two sub section two sub clause four, which is basically other notified services, ये पूरी कहानी लिखी।
फिर management consultancy includes personnel recruitment selection, फिर पर्सनल रिक्रूटमेंट सिलेक्शन इंक्लूड्स ये सब चीज़ें, hence there is no misconduct. Exam में आप ये वाला आंसर क्वेश्चन का देखोगे या स्टडी मटेरियल में देखोगे तो ऐसा लिखा हुआ नहीं मिलेगा प्रोविजन, डेफिनेशन और कंक्लूजन, पर आपको आपके क्वेश्चन बैंक में ऐसा लिखा हुआ मिलेगा ताकि आप ऐसे पढ़ के एग्जाम में वैसे पार्ट में तीन पार्ट में डिवाइड करके आंसर लिखो। क्या हमें लिखना चाहिए प्रोविजन कंक्लूजन? कोई जरूरत नहीं। तीन पैराग्राफ, हर पैराग्राफ के बीच में एक एक लाइन छोड़ना और अंडरलाइन करना। आप लिख दोगे ना provision, facts of the case और कंक्लूजन तो और अच्छा है, पर मत लिखना, समय खराब होगा, समय बचता नहीं। बस आप तीन पैरा में डिवाइड करके लिखना और सोचना प्रोविजन लिख रहे हो तो सिर्फ प्रोविजन लिखना, फिर फैक्ट्स के साथ इंटरप्रिटेशन और फिर कंक्लूजन। तो यहाँ पे कई बार ऐसा होता है फैक्ट्स, इंटरप्रिटेशन, कंक्लूजन पैराग्राफ को मर्ज कर देते हैं जब प्रोविजन बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाता है, ऐसा करता है इंस्टीट्यूट। एक और देख, C A in practice provide management consultancy other service to his client, तो सी एन प्रैक्टिस है उसका क्वेश्चन नहीं है। दो हज़ार पंद्रह में looking to growing needs of his client to invest in stock market, he also advised them on portfolio management service whereby he managed the portfolio of some client. तो एडवाइस में प्रॉब्लम नहीं थी पर पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में दिक्कत है। तो वापस section two sub section two clause four notified service portfolio management prohibited, आपने वो किया है फंड मैनेज करके, इसलिए आप गिल्टी ऑफ मिसकंडक्ट, ऐसे आंसर लिखना। तो ये इस तरह के क्वेश्चन हैं, ऐसे ढेरों सारे आएंगे। दैट्स हाँ, तो आपको इससे ये भी समझ में आ गया कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड और उसको हैंडल कैसे करना है, क्या लिखना है। बाकी आप सेल्फ प्रैक्टिस जितनी करेंगे उतना और बेहतर होते हैं। इसके साथ दोस्तों आज अपना कौन सा डिस्कशन पूरा हो जाता है। Member deemed to be in practice important है, प्रोहिबिटेड सर्विस भूलना मत, ध्यान रखना। क्विक टीजर से फटाफट देख लेते हैं। C A C S C M A, उसके बाद C O P C S C M A का है, क्या वो deemed to be in practice होगा सी ए एक्ट में अगर उसका वर्क टू टू में कवर्ड है? नो, स्पेशल एग्जाम्पशन के तहत। C A in practice deemed to be in practice होगा अगर वो डीमिंग सर्विसेज में एंगेज हुआ? नहीं, क्योंकि वो एम्प्लॉयर के बिहाफ पे कर रहा है, इंडिविजुअल कैपेसिटी में नहीं कर रहा है। क्या एक सीए रिकवरी एजेंट हो सकता है? नहीं। कंसल्टेंट, वो भी सिर्फ बैंकिंग सेक्टर को, हर सेक्टर को नहीं, एजेंट नहीं। क्या ड्यूअल सीओपी सीए की सीएस एडवोकेट सीएमए और दूसरों के साथ परमिटेड है? आईसीएआई प्रोहिबिट नहीं करता है इन तीनों के साथ, अदर्स में नो है आंसर, तीन के साथ ही इंस्टीट्यूट ने। जाते जाते दोस्तों आपको एक जानदार क्वेश्चन देके जाता हूँ, सोचिएगा इसके बारे में, अगली क्लास में इसका डिस्कशन करेंगे।
A C A in service after office hours also files income tax returns of colleagues for a fees. Is he deemed to be in practice? Question का जवाब सोचिएगा, आंसर मैंने दे दिया है, अगले क्लास में डिस्कस करेंगे। अपना यहाँ तक का डिस्कशन होता है। आज छोटा सा डिस्कशन हुआ हमारा, पैंतालीस मिनट्स कोर्स के डिस्कशन पे चले गया। बाकी फिर अपन ने एक बेसिक चीज़ समझी, पर बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन था। क्यों? क्योंकि पूरा एथिक्स शुरू इसी से होएगा। जब तक आपको सी इन प्रैक्टिस की क्लैरिटी नहीं है, आगे बहुत सारी चीज़ों पे क्लैरिटी आपकी नहीं आ पाएगी। चलिए, thank you very much, that's it for the day, we'll continue tomorrow. Bye.